अब सभी साथियों को नमस्कार, मैं बोध सिक्षा समिती की तरफ से आप सभी के स्वागत करता हूँ आज का वैविनार पूरे भारत में चित्ता की रूप में उभरते एक विशिष्ट विशय पर है आप सभी जैसा जानते हैं कि COVID-19 महमारी के मद्द पूरे भारत में विद्याले को बंद किया गया है इस कारणवर्ष बच्चों का एक ऐसा वर्ग है जिसके सिक्षन पर कोई पाबंदी लग गई है या इसी नजर आती है आज हम हाशिये पर उन बच्चों की बात कर रहे हैं जिनकी शिक्षा की पूरी जिम्यदारी उनकी मातापिता के पहल पर और समुदाई पर टेका है आज का विशय ऐसे ही समुदाईों के नेत्रित्यु से उभरे समता एवं गुणवक्ता पूर्ण सिक्षन के मॉडल्स पर अधारित है ये मॉडल्स बोद एवं उसकी सहायक संगठनों के साथ समुदाई, मतापिता और बच्चों के साथ पिछले चार महीनों के कार्य करने करते हुए विक्षित किये गए गए इसमें मुख्य रूप से तीन प्रोग्राम और तीन अलग-अलग राज्यों में चलाया जा रहे का अधारित है। मैं इस वेबिनार की शुरुआत और सही संदर्व रखने के लिए बोद सिक्षा समिति के निदेशक युगेंद्र भूशन जी को अमंत्रित करता हुए। और उसके प्रभावों के दोरान दुनिया भर के वैश्विक राज विवस्थाओं, आर्थिक विवस्थाओं, सामाजिक विवस्थाओं का एक तरेपा एक स्क्रेनिंग समाना अंतर हो रहा है। हम अंदर तक देख पा रहे हैं। इस प्रकोप के प्रति जो रैस्पॉंस है या इस प्रकोप के जो प्रभाव हैं। वो समाज के दुनिया के देशों के विविन हिस्थों में उनके किस तरह के अर्थ हैं और किस तरह के विपक्तियां उससे वो गुजर रहे हैं। और इस सारे परिदश्ट में जो रैस्पॉंसेज हैं जिन तरीकों से हम इस परिस्तिती से ओवरने का प्रियाज कर रहे हैं। उसने एक प्रकार से साथ साथ में हमारी सामाजिक, आर्थिक, प्रसाशनिक, राजनेतिक ब्यवस्था है। उसकी भी एक स्किनिंग्स ही कर दी है। और बहुत उज्यागर हो रहा है कि उसमें किस प्रकृति के पाल्ड्स हैं, किस प्रकृति के फ्रेक्श्र्स हैं, और अंदर से उसका धाचा कैसा है। इस बात को थोड़ा आगे अगर बढ़ाएं, तो एक और बात हमारे सामने आती है। इस प्रकृति का कोई एक जैसा प्रवाग सर्तूपर नहीं है। समाज के बहुत से हिस्से हैं, जो जहां तक बीमारी का पिष्ण है, उससे संयोग बस सभी प्रवावित हो सकते हैं। लेकिन इस बीमारी से, इस प्रकृति से जूजने और इसके उवर्वने के जो उपाय हैं, जो तरीके अपनाये जा रहे हैं। उनका निश्य प्रूप से एक तरह के नागरिक समुहों के उपर, समदायों और वर्वों के उपर एक प्रकार के प्रवाव हैं। और दूसरे तरह के नागरिक समदायों के उपर अलग तरह के प्रवाव हैं। और इन उपायों में अगर हम कुछ को याद करने की कोशिश करें। और आज जो सारी दुनिया में लगभग कुछ शब्द सभी भाशाओं में, सभी बोलियों में एकदम केंदर में आगे हैं। कोरोना पेंडेमिक है। दूसरे शब्द है लोगडाउन। तीसरे शब्द है वर्क्रों होम। चौतर शब्द है ओनलाइन एजुटेशन। अब यह जो उपाय किये जा रहे हैं और जिस धंग से हमने इस परिस्तिती से उबरने के प्रियास किये हैं। उसका पहला उधारन है लोगडाउन। जिस कर्थ है सब कुछ एक आएक बंद कर दिया जाए। और सभी नागरिक केवल घरों में रहें और घर में रहें एक या दो दिन नहीं पर कई दिनों कई मेनों उनसे यह कहा जा रहा है कि आप घर में रहकर ही सुरक्षित आप है सकते हैं। और धर में सुरक्षित रहना ही आपका धर्म है अपने आपके प्रती, अपने परिवार के प्रती, समाज और राश्ट के प्रती तो इस्ते-at-home का जो एक जापक स्तेटी जी अपना ही गई और उसको अपनाने का जो तरीका है वो बहुत बैधाने को और कानूनी तरीका है अर्थात उसका उलंगन करना एक अप्राद है जो दंडिनी है लेकिन देखने का प्रसंग यह है कि महनों महनों कई दिनों अगर घर में रहना है तो उसके जो प्रभाब हैं वो बहुत तरे के प्रभाब है एक छोड़ पे बहुत आनंद उस सब के प्रभाब हो सकते हैं कि बहुत आनंद है आराम से घर में रहिए और कितनी दिन रहिए कोई तकलीफ नहीं है बलकि हो सकता है कि मिल जुलकर परिजनों के साथ बहुत आनंद से जीवन बिताने का समय मिला हो बहुत से लोगों को लेकिन दूसरे छोड़ पर बड़ा सवाल जमीन पर ये है कि ऐसे भी लोग हैं जिनका एक दो दिन घर में बंध होने से दम भुण सकता है जिनके भूके पेट और उनके उपर विफर्पियां आ सकती हैं उनके परिवारों के अनेग संकट और गहरे हो सकते हैं अगर उन्हें घरों में ही रहना है तो घर में रहने के सामाने प्रभाब सबके उपर एक सी नहीं है कि दूसरी एसी तरह की बात है वर्क फ्रॉम हों और एक राज की आदेश के तौर पर एक बड़े सुझाब के तौर पर अगर ये बात आ जाए कि आप घर से काम करिए तो एक ऐसी युक्ति है जो हो सकता है कि एक दो पिश्चत लोगों को उसकी समझ हो उससे पर्चे हो और उनके लिए वह बहुत शुग्दा जनव को सामाने हो जीवनका सामाने सरूप को काम करने पर लेकिन हमारे देश जैसे समाजियों में तो यह आधिसंग के लोगों के लिए एक ऐसा शब्द है जिसका कोई प्रसंग ही नहीं है आम जन के अध्यवसाय व्यवसाय आजीव का पारजन की काम ऐसे हैं जो घर में बैठके हो इनी सकते हैं तो वर्क फ्रोम होम वहां एक पून्टे असंगत सी एक प्रोजीशन है उस उससे थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो एक प्रसंग है ओनलाइन एड्यूकेशन इसे और सबास से लिए अलग हल हो रहे हैं अलग तरह से हल हो रहे हैं बच्चों की शिक्षा का सवाल है तो सुरक्षा का सबाल को सब्रिथम हैं तो सभी स्कूल, सभी शिक्षत, सभी आउनलाइन सिक्षा की प्रक्रिया से जोड़ें और उसके माध्यम से उसे किया जाएं ये भी एक ऐसा ही प्रसंग है अनेक परिजनों, बच्चों के परिजनों के इस्तितियां ऐसी हो सकती हैं और वो पहले से अपने स्कूलों में इस तरह के परणों और पद्यतियों से प आउनलाइन एजूकेशन से भी अपनी एजूकेशन पूरा कर सकते हैं लेकिन हमारे देश के अधिसंग के बच्चों की इस्तितिये हैं जहां ओनलाइन एजूकेशन का जो पूरा बीदिविधान है वो उसके कहीं आसपास उन्होंने कर भी उसका ना अनुहब है और ना उनकी वो परिष्थितिया है तो यह तीन बातों का मैंने जिक्र यहां इसलिए किया इस पूरी बात को संदर्वित करने के लिए कि कोरोना के प्रकोव के साथ मैं उससे होवरने उससे बचने या उसके रहते हुए जीरने के जो शुरूप और प्रारूप हमारे सामने प्रिस्तुत हो रहे हैं उनमें दो विशेस्ताएं मुख्व हैं कि एक तो वो इस प्रतार के प्रारूप हैं जो सभी समदायों और सभी वर्गों और सभी समुहों के लिए उननके अलग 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 हैं अलग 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 उननकी व्यवारिक हैं कहां वो बहुत माकूल हैं और कहीं वो पूनत है विवारिक हैं असंभव हैं दूसरी विशेस्ता यह है कि इन प्रारुपों को इस धंग से प्रस्थत किया गया है कि यही तरीके हैं और यह सब को दूहीं का प्रयोग करना है प्रकाश से यूनिवर्सली उन के प्रैक्षि होनी है और एक मात्र तरीका है जिस जो कानूनन तौर पर एक तरह से अलाउंड है और कानूनन तौर पर जिसको आप उप्योग करने के लिए चुशतन परें और आपसे इस तरह की अपैःशिय की जाती है तो जो तरीका बहु संख आवादी के लिए किसी भी रूप में अर्थ नहीं रखता है, ब्यभारिकता नहीं रखता है, अगर वो एक मात्र तरीके के तोर पर और वो भी कानूनी तोर पर वाध्यकारी तरीके के रूप में, जिसके और किसी बिकल्पों को सोचने या बिचार क करने के अबसर भी अगर ना दिये जाएं और उसे घंग से प्रस्तुत किया जाए तो उसके implications क्या है उसके प्रभाब क्या है यह एक दूसरा प्रिश्म है और इसमें तीसरा प्रिश्म यह है कि कहीं कहीं इस तरह का भी अभास हम पाते हैं कि मानिए यह जो तरीके हैं अब जो कहा जा रहा है work from home और online education यही एक नए सामाने रूप हैं सरूप हैं बदल की पर इस्तितियों में न्यू नॉर्मल के टॉर्टन को कहा जा रहा है कि अब यह जो भी इस्तितियां हैं यह तो बिपर्टी की स्थिति है बहुत विशेश इस्तिति है पर हो सकता है कि यह दोर हट भी जाए तो भी यह थी यह प्रारूप ही सामाने प्रारूपों की तरह से समझे और अपनाए जाने चाहिए तो यह जो नूर्मल की संभावना के साथ एक जो प्रस्ताव हैं वो आम जीवन में उनका कोई ना तो प्रसंग है ना परिस्थिती है ना अर्थ है ना विवारिक्ता है और अगर आगे भी जोर ये है तो इस ओर ही हम जाएं तो इसके क्या प एक चीज मुझे जो समझ में आती है कि कहीं ने कहीं इस तकोव के दौर में जिस तरह के सुझावां और प्रस्तावां को सार जनिक तौर पर सार भौमिक तौर पर समाज के सभी नागरिकों के उपर लादा है वो सारी युक्तियां समाज के एक हिस्से के लिए बहुत उपयुक्त युक्तियां हैं बहुत सहज युक्तियां हैं बहुत सहज तरीके हैं और ये सब कुछ हो रहा है तो जीवन सामान है घर में है और तो हमारे पास घर में सब कुछ है इसलिए घर में बने रहने से कुई दिक्कत नहीं है घर मे हैं हम घर में रहके काम करके वैसे ही रह सकते हैं जैसे पहले रहते थे तो जी उन्हा कोई दिख्कत नहीं है हमारे घर है जो सभी तरह की लाइन्स से जुड़े हुए है कि वाद हम जो सोचेंगे हम जो चाहेंगे जो हम करना चाहेंगे किसमरण करेंगे बटन डवाएंगे और सब कुछ उपस्तित होगा हमारे लिए हमें इस दुमिया के हर चीज से हमारी हर आवश्यक्ता हमारी हर इच्छा की कूर्टी का समाधान उनलाइन सब कर सकते हैं तो उस तब के लिए सब कुछ व्यवस्ताएं बहुत सहज सामान प्रपोजिशन से हैं लेकिन बात यह है कि हमारे देश का तो नब्वे प्रिक्शस से भी अधिक जन समू है वो ना तो घर में रहने से बहुत शपून है उसको घर में रहत के जीवन का सफ़ी काम नहीं है और उनके अधिकांस बच्चों के परिजनों के घर को ऐसे हैं जम किसी भी तरह की लाइन नहीं पहुंचती है, उनके लाइनों से जीवन चल रहा है, ऐसी परिस्तिती है ही नहीं, और अगर इस इन सारे विकल्प, इन सारे तरीकों को, अनवारिये विकल्प हीन तरीकों के रूप में रखा जाए, तो एक क्या प्रभाव उसके होंगे, वो हम पिछले पांच म मेने से अपने इर्द इर्द के समाज में महसूस कर रहे हैं, तो वहाँ ये जो कुछ हो रहा है, ये जो लॉगडाउन, विद वर्क वॉम होम, ऑनलाइन एजुकेशन का एक ही परिद्रिश्ट हम को समझ में आता है, हर चीज बंद हो गई है, लॉगडाउन हैं इन्टू अनलाइन नहीं है, हमारे यहाँ, एजुकेशन सट डाउन है, इसके प्रहाब क्या है, और विशेश तोर पर हमारे देश के आवादी के जो भॉखसं के बच्ची हैं, स्कूलों के भॉखसं के बच्ची हैं, साज जनिक विद्यालों के, सिविस्ट्राइट की और्गनाइज एक बंद इस्तिती है, और ये बंद इस्तिती को ना समझा जाए, ना देखा जाए, ना इसके बारे में बात की जाए, और हर एक को कहा जाए कि ओनलाइन करते रही है, वर्क्षों हम करते रही है, सब की शिक्षा बहुत आराम से हो रही है, जो लोग शायद नेरने ले रहे उसमें शायद ये सामानी रूप से घटे तो रहा है तो हमें कोई खास इसका अफ़क नहीं पड़ता है लेकिन मैं जिस वोर इंगित कर रहा हूं या जिस समाज और जमीन से जोटे जो हम अनभव कर रहे हैं वहां इनके अर्थ इनके प्रवाब बहुत भिन्न है और थोड़ा दर ये लगता है लगने लगा है कि कोरोना का बीमारी के तौर पर जो प्रवाब है वो संकट तो है और कब होगा कब तक चलेगा कैसे पतम होगा उसके बारे में बहुत कुछ इस पस्त नहीं है क्या आगे होगा वो संभावनायों की बाते हैं लेकिन इससे जिस प्रकार से निप्ता जा रहा है और जीवन के समस्त मसलों को जिस रूप और धाशे में डाल के जीने की एक इस्तिती के निरदेशन है उसके प्रवाब भी मह हमारी से कम होंगे यह कहीं ज्यादा तो नहीं हो जाएंगे उसके दोस्त प्रवाब जो अब बन रहे हैं और अगर इसके इस दोरां यह रुजान हो कि यह प्रस्ताव ही सामान्य प्रस्तावों की तोर पर सामान्य तरीकों के तोर पर अपनाए जाएं यह सामान्य तरीकों क और तरह ढाले जाएं तो हम किसी ऐसी फषर प्रिस्तिती में तो नहीं जा रहे रहे हैं कि हमारा सामाज का जिवन कि असी विवस्ताओं से जज्यदा होत परो जो समें जिन के आवश्तिताओं और हम दिन संगतन तो तो हम यह प्रिश्नय अपने लिए उठाते रहे हैं शिक्षक संहों के तौर पर शिक्विज्ञेश संगतर्ण के तौर पर ओर जिन बच्चों के साथ हम काम करते हैं जिन समधायों के साथ हम काम करते हैं उनके हिस्से होने के तौर पर वर हमें ये महसुस होता है कि ऐसे बिकलप जो हमारी जीवन इस्थितियों के अन्ञूल ही नहीं है वो बाध्यता में कुछ समय के लिए उन में जीना उन में रहना एक अलग बात है पर सामाने तोर पर उन ही तरीकों से हमारे जीवन की आवश्यक्ताओं की पूर्ती के की बात करना एक पूरी अगर ँनके उपर सोच कर कुछ और हुं है कि रचना करने की हमें खुर अभी न हो हम सोच भी न पाएं हम बात करने की तो और करने की हमें लगे कि सुतंतरता है भी या नहीं ऐसा माहोल अगर हमारे चारों पर रखो तो यह और भी जटिल कर देता है इस परिष्टिती को अब के लिए भी और आगे के लिए कि हमें संगोष्टी में कि यह प्रिष्ण उठा उठाना चाहते हैं तुम सभी शिक्षक साथियों के साथ में शिक्षक शिक्षा के निकायों के साथ में शिक्षा से जुड़े और बहुत सारे नागरिकों के साथ में शिक्षा विदों के साथ में कि आज की यह परिस्थितियां किस तरह का प्रवाब आम बच्चों की शिक्षा के उपर डाल रही हैं और इस दौर में जो संद्रचनात्मक और अच्छे या बुरे और हम क्या सोचते हैं कि हमें इस मैंने जो दो-तीन बात अपनी ओर से कही हमारे बोध के शिप्षक साथियों के अन्भवों के आदार पर कहीं उनकी जानकारी के आदार पर कहीं हमें लगता है कि हमें कम से कम आम बच्चों की ओर से इस स्थिती को बहुत बुलंद धन से अपने अंदर प्रश्न के तोर पर उठाना चाहिए और इसके उच्चित उत्तर इन बच्चों के जीवन और भविष्ट के लिए क्या होंगे उसके उपर विचार उमर्ष करना चाहिए और ऐसे बिकल जो निश्चित उप से बच्चों क कि सुरक्षा को सुनिश्चित करते हों लेकिन साथ-साथ उनकी इस उमर में उनकी जो पढ़ाई का समय है उसमें मेहनों और वर्ष्णों का बहुत है और उसे वो शिक्षा की मेरंता का से बंचित ना करते हों ऐसे विकल्पों की कलास करनी चाहिए इस प्रश्न को इस से जूज रहे हैं और हम अगर परस्पर विचाल मश करें तो हम सब के लिए निश्चितूप से एक स्वायत दश्टिकॉंड और एक अधिक जमीनी हकीकत बनाई गई रंडमीती का प्रस्ताव शैद इसमें से हम उभार पाएं पुने आप सब का इस संगोष्टी में समनेत होने के लिए बहुत आर्दे का भात और मैं अपनी बात के ही समाप्त करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद यूगे इंद्र चुप बातों के सुनकर आवश्य ही ऐसा लगता है कि जो आभी तक सवाल एकसेस कर रहा है वो इस समय में लर्निंग के क्राइसिस और उसके रादर रिग्रेशन के तरफ आवश्य बढ़ता जा रहा है और ये एक बहुत बड़ा जिसे आपने इन बातों में रखा है अब हम आगे बढ़ते हुए हम मैं शाशा प्रियो जी को अमंत्रित करना चाहूंगा कि हमारी जो मॉडल है उसको सामने रखे शाशा प्रियो जी बोद के वरिष्ट फैलो के रूप में कारेरत है इनका जो अनुभव रहा है वो सरकारी सलस्थानों और ग्यार सरकारी सलस्थानों के साथ बेड़े पर पैमाने पर कारे करने का रहा है पूर में शाशा जी यूनिसर्ट के सालाकार भी रहे हैं तो मैं साशा प्रियो जी को अमंत्रित करता हूं कि वो आके इस मॉडिल का पस्तुती करन करें एवों उसके साथ- पर आधारे को जो हम एक अलग एक प्रेजेंटेशन या एक वीडियो प्रेजेंटेशन करना चाहते हैं उसका प्रस्तुती करन करते हैं शा शुक्रियुच जी बहुत-बहुत धन्यवाद संजय जैसा कि अभी पिशले सत्र में योगीन जी ने अपनी बात रखी है कि जो स् हमने हैं वो बहुत ही अभूत-पूर्व हैं और खास तरह पर बच्चों की शिक्षा के संदर्ब में इस तरह की रुकावट या जो हम इसको कम्प्ली शट्डाउन की एक संग्या दे रहे हैं वो जिस तरह से उभर कर आई है कोई उसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था तो इस पूरी परिस्तिती में किस प्रकार बोध में हमने क्योंकि खास तौर पर जो एक इस्तिती का एक बहुत मैत्कून मैं कहूंगा एक करेक्टरिस्टिक है वो यह है कि एक शट्डाउन होने के बाद भी खास तौर पर जब तकनीक के द्वारा टेलफोन और इंटरनेट अध्यम से शिक्षा को मुहया कराने की बात की गई तो बहुत साफ रूप से यह समझ में आ रहा था कि पूरी परिस्तिती है यहां बच्चे बिल्कुल दो धड़ों में बट गए हैं और वो उसका जो आधार है वो मूल रूप से यह है कि उनके परिवारों की क्या प्रश् करेंगे बलकि मुल रूप से हम इसको एक समता के प्रश्न के रूप में समझने की कोशिश कर रहे थे कि इतनी भी बच्चों तक पहुंच हो पाती है परन्तु उसमें समता के आयाम जो हैं उन पर कितनी गंभीरता से प्रयास हो पाते हैं वो उतना ही महत्पूर है और साथी निर्मान करने की आविशक्ता रहेगी तो इस पूरी सिच्वेशन में हमारे जितने भी कारिक्रम हैं उनमें हमने काम करने की जो शुरुआत है वो की और वहाँ पर जिस तरह के मॉडल्स हम उसको एक संग्या दे रहे हैं मॉडल्स पर वो कभी भी इस रूप में उनका प्रकटिकरन नहीं हुआ या उनका विकास कभी भी इस रूप में नहीं हुआ कि वो किसी किसम के कोई मॉडल्स हम बनाने जा रहे हैं हमारे जहन में कुछ चिंताएं थी कुछ सरोकार थे जिनको लेके हमने अपने काम को गठित करने की कोशिश की है और साथ ही साथ में जब हम उन सरोकारों को बिल्कुल अपने सामने रखते हुए प्रक्रियाओं का निर्मान करने की कोशिश कर रहे थे तो जो भी चीजें हमारे अनुभव में आई या जिस प्रकार से हम उन पर काम कर पा रहे कर पाएं हैं उसका एक प्रस्तुतिकरण उसका एक प्रेजेंटेश में यहां पर आपके सामने करने जा रहा हूं So definitely हम सभी जानते हैं कि जो COVID है उसने बिलकोल एक real shutdown जैसी situation बना दी पर उसमें कुछ एक खास किसम की एक स्थिती जो मैंने कहा कि वहां से पैदा हो रही थी कि जब आप टक्नीक के माध्यम से पहुँच रहे हैं तो असल में कितने बच्चे हैं जिन तक आप पहुँच सकते हैं वो तक्नीक के अपनी एक सीमा वहां पर थी ही और दूसरा आप पहुँच रहे हैं तो वो कितना कारगर है, कितना समता मूलक है, कितना सीखने के जो वास्तविक जो आयाम है उस पर काम करने की उसमें शमता ह और बच्चों की जो परिस्थितियां है, चाहे वो उनकी घर की परिस्थितियां है या तक्नीकी जो स्थितिय है वहाँ जिम इलाकों में वो रहते हैं, उस पूरी सिच्वेशन को मुझे लगता है कि कुछ आंक्रे जो आप देख पा रहे हैं, वो बहुत स्पष्ट रूप से दर्शाते हैं कि एक situation है हमारे हाथ में अर्बन और रूरल डिवाइड जो है वो टेक्नलोजी डिवाइड में बहुत स्पष्ट रूप से प्रकट हो रहा है और आज से दो साल पहले के हम आकरों को देखते हैं तो बहुत ही बड़ा अंतर है और अगर इंटरनेट रूरल हाउ सब्सक्राइड में देखते हैं तो केवल 14.9 प्रतिशत लोग हैं जिनके पास इस तरह का इंटरनेट अक्सिस है और अभी भी जो आपने हैं धन्तीन सो बीस मिलियन की बात करते हैं पर यह सिर्फ और सिर्फ कुछ रफ अंदाजें हैं असल में कितना फर्क पढ़ रहा है औ देश की और अन्य जो संस्थान हैं वो कोई उसका बास्तविक अंदाजन नहीं लगा पाए हैं इसमें लड़कियों की शिक्षा की भी बहुत बड़ी में कहूंगा कि एक चुनोती हमारे सामने आकर खड़ी हो गई है और प्री स्कूल भी एक एरिया है चहां अभी हाल ही मे युनिसेफ की एक रिपोर्ट है जो कहती है कि तकरीवन 40 मिलियन बच्चे हैं जो कि जिनकी अर्ली एजुकेशन जो है जो कि शायद उनकी सबसे महत्पूर वर्ष हैं वो बिलकुल जाया जा रहे हैं और जिसका खामियाजा हर विज्ञानिक शोर हमें बताता है कि उनको उम अपने काम को उसका गठन करने की कोशिश करी इस पूरी प्रक्रिया में होगा कि कुछ एक मूल फैक्टर्स हैं जहां पर बेसिकली हर मॉडल जो सो कॉल मॉडल है जो इवाल हुआ उसमें हमको जो मूल बात समझ में आ रहे है कि वह बहुत इस बात से निर्धारित होता है कि वहां पर जो बच्चे की वस्तु स्थिती है, स्कूलों की जो वस्तु स्थिती है, टीचर्स की जो स्थिती है, समुदाय की जो स्थिती है, वहां पर वास्तविक जो संदर्भों से जूचते हुए ही किसी मॉडल का निर्माण हो पाता है और बहुत हद तक ये जो पक्ष है ये निर्धारित करते हैं कि किस तरह के हम रचनाय बना पाएंगे जिसमें टेकनोलजी का prevalence है बच्चे खास तौर पर किस तरह से टेकनोलजी को इस्तमाल कर पाते हैं उनके पास कितना access है ये सबसे बड़ा एक factor है दूसरा factor जो हमें समझ में आया वो ये था कि टीचर्स की अपनी एक capability है, एक उनकी capacity है, तीसरा, टीचर्स एक collective के रूप में कितना काम कर पा रहे हैं, और एक collective commitment जो है at the very ground level, वो कितना है, कैसा है, यह अपने आप में बहुत ही महत्पून पक्ष रहा है, जहां पर समुदायका और जो शिक्षक हैं, या जो भी उनके बीच के अंतर संबंद का एक बहुत महत्पून पक्ष है, जो कि हमारे सामने उभर कर आता है, इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए, एक और पक्ष है जो कि इस slide में mention नहीं है, कि आपकी academic तैयारी कैसी है, अगर आप technology या even आप किसी भी तरह से सीधे बच्चो तक पहुचने की कोशिश करते हैं, तो आपके आपकी जो कारे की जो academic सरचना है, academic जो उसका aspect है कि हम किस तरह से किस तरह की pedagogy को ध्यान में रखते हुए, इस तरह के material से किस तरह के instructions के साथ बच्चों के साथ काम कर रहे होंगे, वो भी एक बहुत बड़ा factor है और उसमें भ किस तरह के विकलप आप खड़े कर पाएंगे, वो हमने की कोशिश की है, इसमें एक अनुभव में एक सामाने बात जो है, जो मैं यहां कहना चाहूंगा, कि ये बात बहुत स्पष्ट हो गई थी बहुत ही शुरुवाती अनुभवों से और सभी जगों पर काम करते हुए ये सामने आने लगा था, कि टक्नीक जो है, टेक्नालोजी जो है, अगर उसको आप ऐस प्राइमरी मीडियूम के रूप में इस्तमाल कर रहे हैं, तो आपकी जो आउट्रीच है वो लिमिटेड है, और इवन आप अगर हमें ये महसूस हो कि आम बहुत आउट्रीच कर पा र हैं जो आप टेक्नालोजी के साथ काम कर रहे होते हैं, और जो लिमिटेशन हैं वो आपके बेसिक जो आपका पेड़गोगी फ्रेमवर्क है, वो कितना बच्चों के कॉंटेक्स्ट से जुड़ पा रहा है, ये एक बहुत ही महत्कून पक्ष है जिससे की आपके काम के में स और उसकी प्रभाग शीलता के जो पक्षें वो प्रभावित होते हैं, जो और छे एलिमेंट थे जिन पर हमने फोकस किया इस पूरी प्रक्रिया में, वो थे कि हम डारेक्ट आउट्रीच कितनी कर सकते हैं, इसका हमको ध्यान रखना है, उस पर फोकस बनाए रखना है, सब्सक्राइब के रूप में खड़े हो पाएं, एक संगठन के रूप में खड़े हो पाएं जमीन पर और इसी रूप में वो एक शिक्षा के जमीनी अभियान की कोई अभवाई कर सकें, इस रूप में शिक्षकों का विकास उनके मन में जो अपनी भूमिका की जो संकल्प उसमें किस तरह से इस बदलाव को हम फैसिलिटेट कर सकते हैं कि वो डे स्टार्ट सीनिंग देमसेल्स अज लीडर ऑफ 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 ग्राउंड लेवल एड्यूकेशन मुवमेंट इन दीज क्राइसिस टाइम्स यह बहुत ही एक महत्कून सरोकार हमारे दिमाग में रहा technology है एंड उसके प्रयोक की बात है समुदाय की एक इसमें बहुत ही महत्कून भूमिका है जो कि अभी हमारे हम जो models की बात करेंगे या अनुभवों की बात करेंगे model शायद उसे कहना ठीक नहीं है हम अपनी अनुभवों को उस रूप में साजह कर रहे हैं तो समुदाय की भूमिका और समुदाय की समझ और समुदाय का भी एक संगठन के रूप में एक संगठित रूप में वहां पर उभर कर आना एक बहुत ही मैं कून पक्ष रहा है जो कि हमने सब जगे अपने काम की शुरुवात इन ही पक्षों पर काम करते हुए की है जो बहुत मैं कहूंगा कि पहली और प्रात्मिक शर्ट थी जिस पर सबसे ज़ादा काम करना आविशक हमें लगा और जिस पर शुरुवाती दौर में सबसे ज़ादा समय भी दिया गया वो था कि बच्चों की सेफटी और सेक्यूरिटी उनकी सुरक्षा जो है और समुदाय की भी सुरक्षा जिनसे हम मिल जूल रहे हैं इन पूरी प्रक्रियाओं को खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं वो अपने आप में ये कुछ छै मैं कहूंगा आयाम है जिन पर लगातार औ कहीं खड़ा हो पाया है इन चारों मॉडल में जो मैं कहूंगा कि इसका विकास क्रम जो रहा है इसका एविल्यूशनरी पात जो हम देख पाते हैं उसमें एक कॉमन कुछ एलिमेंट्स रहे हैं कुछ कॉमन चीजें रही हैं कि वो किस तरह से विक्सित हुए सबसे पहले जो मैं कहूंगा कि हमने अपने काम की शुरुवात की थी उस दौरान हमारा जो मूल सरोकार था वो शिक्षा बिलकुल भी नहीं था शुरुवाती एक से डेड़ माईनों में हम उस बारे में सोच भी नहीं पा रहे थे कि उसकी क्या समभावनाएं हैं और मोटे तोर पर काम की जो रूप में इसकी शुरुवात की गई और यहां पर एक सिंपल एक कॉल था लोगों के लिए कि कौन हैं लोग जो की आगे आना चाहेंगे इस लोग डाउन में इस भै की स्तिती से बाहर निकल कर काम की शुरुवात करना चाहेंगे और यह उस समय इसको ऐसे नहीं देख रहे चाहा पर हमारे साथी जो मैं कहूंगा कि उनको विशेश रूप से धन्यवाद मैं देना चाहूंगा वो पहले साथी जो की as volunteers के रूप में हमारे से जुड़े और उन्होंने कुकस के आसपास के शेत्रों में ये relief का जो काम है awareness का काम है food distribution है इस तरह के काम को अपने हाथ में लिया और उस पूरी प्रक्रिया में बहुत से guidelines डवलप हुए बहुत सारी प्रक्रियाएं विक्सित हुई जिनसे सभी सात्यों में धीरे धीरे आत्मिश्वास आता गए कि सुरक्षा संभव है और सुरक्षit रुप से काम किया जाना जो है वो MA hosts है और उस पर ध्यान देने की बहुत आवशकता है और इन सब को सुचारों रूप से किया जा सकता है सारे staff हम कहेंगे कि हमारा सेंट्रल स्टाफ है वो ऑफिस में शिफ्ट हुआ और दो महीने तकरीबन वहीं पर रहा और यह जो लग अलग लोग है प्रोजेक्ट से यह आते चले गए और जो फील्ड में जो लोग थे उनके उनके साथ टेकनलोजी के माध्यम से हम कोविड पर एक समझ बनाने का काम कर र समझने की और अग्रिसर था और उस तरह से सोच रहा था तब हम लोगों ने इस पर विचार करना शुरू किया कि यह कैसे संभव है कि अब बच्चों तक भी ठीक से पहुँचा जाए और मटीरियल्स का निर्मान शुरू हुआ और यह साथी अपने अपने प्रोजेक्ट ए क्शलड़र प्रेजियल्स का कंदम था और इस तरह से हमने हर कारिकरम में एक बहुत चोटे समू से शुरूआत की अकादमिक कारे को समझने की और उस पूरी प्रक्रिया में कैसे समता जो है, उसको केंदर में रखा जा सके उसको समझने वाला एक समू हर प्रोजेक्ट में चोटा समू हो जो कि इस पर काम करता जाए और परिस्तितियों के अनुसार ये जो छे जो आयाम हैं इन पर हम एक लगातार प्रग्रिती करते रह सकें और यही में कॉम्रा की मूल जो विकास करम है उसमें सभी में जो कॉमन बात रही है वो यह रही है अब सीधा मैं जो किया तो हमें मालूम पड़ा कि तकरीबन 10 प्रतिशत बच्चे ही हैं जिन तक हम तकनी की माध्यमों से या उसके प्रयोगों से हम पहुचने की कोई स्थिती हमारी है खासतोर पर एक्सेस का ही बहुत बड़ा इश्यू है फंक्शनालिटी का बहुत बड़ा इश्यू है और जैसा कि मैंने कहा कि जब लोग अपने अपने प्रोजेक्ट बेस में शिफ्ट हुए और शिफ्ट होने के बाद हमारे जो शिक्षक साथी थे उन्होंने यह कहा कि वो अपने पोविड रिलीव वर्क को जारी रखेंगे और पोविड रिलीव वर्क जिस तरह से वो कर रहे ते उस पूरी प्रक्रिया में वह अपने अप में एक समुदाय में एक आत्म विश्वास बना रहे थे कि इससे बचाव संभब है और वो उस पेहवार का एक आदर्श प्रस्थूत कर रहे थे और यहां से उनक्या मैं बानता हूं कि उनके साथ उनका जो समुदाय के साथ तो एक पुराना संबंध है क्योंकि यहां पर हमारे जो स्कूल है वो दो दश्कों से समुदायक विद्यालियों के रूप में काम कर रहे हैं और वो और गहराता चला गया और इन्होंने जो पहल की कि वो स्कूलों में रूपेंगे वो एक उधारन बना और उसके साथ साथ और अन्य शिक्षक साथियों ने भी यह हिम्मत की कि वो इस कारणे में जुड़ें और कोविड रिलीफ को लेकर काफी बड़े स्तर और अवेरनेस का काम जो है खनागाजी और उम्रेन की जो 31 में काऊंगा जो बोर्शाला हैं उन शेत्रों में हो प से और सतत रूप से मैं कहूंगा कि केंद्री टीम काम कर रही थी और उसके आधार पर एक संदर्विक्रित मेटीरियल्स का निर्मान की प्रक्रिया भी साथ साथ चल रही थी तो यह जो शिक्षक साथ ही बहुत स्ट्रिक्ट कोड का पालन करते हुए अपने अकादमिक पक्षों को बहतर करते हुए और साथी साथ स्कूल में ही रहते हुए दस से चौदा दिन स्कूल में रहना और के समुदाय के साथ यह जो बात्चीत हो रही थी और लंबे समय तक बच्चों तक पहुचने में समस्या हो रही थी वहां से शिक्षा घर की बात जो है वो उभर कर आती है कि हम शिक्षा घर का निर्मान करें यानि घरों में ही बहुत चोटे समू में ऐसे हो सकती है वो एक संकल् उभर कर आई इस पर जो अभी हम आगे मूवी देखेंगे उसमर उसमें उन सभी साथियों के अनुभव हैं और बहुत ही गहराई से जब समुदायों के साथ बाचीत हुई है तो एक अलग ही मैं मानता हूं कि डारेक्ट आउट रीच कैसे इन परिस्तितियों में समभव है उस है जिसकों की गहराई से अभी की जो स्थितिय जहां पर इक्विटी के बहुत गहरे सवाल है उसका उसमें कहीं एक उत्तर हमको महसूस होता है और इसी रूप में चाइड्ड वॉलेंटियर्स, वॉलेंटियर्स, इन एलिमिनाईज की घुमीका रही है साथ ही साथ में प्रय इस इन पर सभी पर लगातार काम होता जाए और एक कॉम्प्रिहेंसिव और एक जो उसकिती है वो उहर कर आए इसी रूप में अभी केजी बीवी राजिस्थान और एंपी में जो प्रजोला कारिक्रम है वहां पर भी इस तरह के प्रयास हुए है जहां पर आप कुछ यह होंगा उतने बड़े स्तरपर तो नहीं जैसा कि शिक्षक पहल कारिक्रम में परन्तों काफी बड़े स्तरपर एक ब्लेंडिड मॉडल को हम खड़ा कर पाए हैं वह उसका जो मूल कारण है वो यह है कि यह होस्टल है और यहां पर जो बच्चियां है वो वापिस चली गई घर चले गी और जो संपूर विध्याले का जो काम है वो पहले हमारे जो एसेफ अकैडमिक सपोर्ट फेलो जो साथी थे वो रेमेडियल पर काम कर रहे थे वचानक उनको पूरे विध्याले पर काम करने की जो स्तितिती वो खड़ी हो गई और सभी बच्चों के साथ जुड में ही काम करते हुए मुख्यत रूप से डायरेक्ट आउट्रीच शिक्षागर की स्ट्रेजी को रेप्लिकेट करने की कोशिश करी और बहुत हद तक हम भी मानते हैं कि काफी बच्चों तक हम वहां पर पहुँच पाए हैं और उनके साथ एक सतत और गंभीर काम करने की पर आस तोर पर जिसे मैं आज भी अनुभवों को ज्यान करता हूं कि मद्यप्रदेश के जो साती हैं उन्होंने काफी आगे बढ़कर एवन बॉनिटेरिली कांट्रिब्यूट किया पूरे रिलीफ वर्क में और वहां पर भी अपने सतरों पर उखाम को करते रहे और यहां पर जो परिस्थिती बनी थी कि अब उनको सब बच्चों तक पहुंचना था और जो सिस्टम है वो बहुत प्रभावी रूप से नहीं पहुंच पा रहा था वहां पर एक छोटे सम्हूं ने दोनों ही राजियों में शुरुवात की और वहां से अपने अनुभवों को चोड़ का जो काम है उसको इवाल करने का जो काम किया और फिर उसको एट स्केल ले जाने में इन ही साथियों की जो इक भूमिका थी वो अपने आप में बहुत बड़ी लर्निंग है क्योंकि जैसा कि अगर हम उन्चे मेट्रिक्स को देखे तो यहां पर जो कपैसिटी ऑफ एस एफ किया और एक ब्लेंडेड मॉडल जो है उसको खड़ा करने में मैं मैं मानता हूं कि वहां पर हमें सफलता मिली है इनका हम अभी जो वीडियो डॉक्यमेंटेशन अभी हम कर रहे हैं और उमीद करता हूं कि आगे हम जितने भी साथ ही अभी हमारे साथ जुड़े हैं उनके सा है जहां पर जिन से हम जोड़ पाए हैं और इसको हमने बहुत मुख्य माना है पूरे समता के सरोकार को ध्यान में रखते हुए और इसमें जो समुदाय की भूमिका है इवन अभीभावों को की और SMC और अन्य समुदाय की वह बहुत ही मैं मानता हूं कि वह रही है और उस और हमारा एक खास मैं काहूंगा की द्धान या हमारा जो केंधर है वो रहा है इसी तरह उदर प्रोग्राम है जहां पर जैसा कि मैं पहले कह चुका हूं कि बहुत हद तक हम इसमें इमांते हैं कि सीधी पहुंच बनाने में सफल हो पाये हैं यहाँ पर शुरुवात में बह अपने डाउट थे और बाकी अने सही होगी साथियों के संस्थाओं के भी बहुत डाउट थे पर वो कैसे धीरे धीरे अनुभवों से अपने आप में रिजॉल्व होते चले गए तो ये उदय प्रोग्राम है यहां पर बहुत माइग्रेशन के बहुत बड़े इशूज थे गो तो the next session because we are overshooting time here uh i would only say the core elements that teachers stay in school they develop a complete new behavior and community is actually given a very extensive role how we track every child and we cater and we keep on developing materials that cater to the need of every child and finally to develop a comprehensive curricular model ये चार-पांच कुछ आयाम हैं जिनको हमने ध्यान में रखते हुए एक model को बनाने की कोशिश की है और इस प्रक्रिया में हम अभी भी आगे बढ़ रहे हैं इसी के साथ मैं अपना जो प्रेजेंटेशन है उसको पतम करूँगा अब धन्यवाद साशा जी मैं अब आगरा करूँगा कि क्रिपिया हम लोग वीडियो की तरफ मूव करें चाक चले चाक चाक चले चाक अंबर गफां आदे में हन्सूरे आदे में काक चाक चले चाक भरती दो फांग, आदे में नीम फले आदे में दाग चाक चले चाक दुनिया दो फांग, आदे में चांदी है आदे मेरा चाक चले चाक, जीवन दो फांग, आदे मेरो धन्य आदे मेरा चाक चले चाक, चाक चले चाक, चाक चले चाक जब 20 मार्ज को यह आया कि फूरे देश में एक लोगडाउन जैसी स्थिती बन रही थी, बहुत से समयती से डाइरेक्टरी साब का भी हमारे का इक सूश में मिली, कि एक लोगडाउन में आपको भी स्कूले अपन को भी बंद करने ची और ऐसा एक समसार मिला, ऐसे करके 22 मार् तो भै इस तरूप में था कि नई बीमारी है, कैसे हम इसको इसका सामना कर पाएंगे जो महमारी है ये तो पैलती जारी है और इसका असर है वो समाज पे किस तरह से पढ़ रहा है, लोगवाग घरों में बंद होगे, उनके खाने पिने पे, जो गरीब लोग हैं, दिहारी पे, मजदूरी पे काम करते हैं, तो वो कहीं आजा नहीं सकेंगे, काम नहीं करेंगे, तो उनके साथ में बहुत तरह की समश्या हो रही है। While the world came to a standstill, imparting inclusive and comprehensive education to children across the marginalized sections, became a challenge. Bodh Shikshah Samiti responded promptly to curb the inequitable impacts of corona crisis with its unique and community-led model of education. अबी देखे तो एक बहुत अलग तरह का सिनेरियो देखने में आया, सभी लोग वर्फरॉम होम के लिए फोकस कर रहे थे, कि वो घर पर ही रहेंगे, घर पर रहकर ही काम करेंगे, उनका एक अपने तरह का डर था, चाहे वो डर फैमिली का था, उनका खुद का था, उनका स अबी देखे लिए उनका था, या यह कहें कि मीडिया का था, मीडिया ने इतना क्रियेट कर दिया था, पूरा कि लोगों को लग रहा था, अगर से बाहर निकले तो पतानी क्या होगा. एक दो योगिंदर सर के साथ सहसन हुए, मार्च के माह में, तो उन्होंने हमें मोटिवेट किया, कि भाई, अब कितने दिन हम घर पे बैठ के रह सकते हैं, इसके लिए हमें कुछ सोचना पड़ेगा. ऐसे स्थिते में बहुत से समयते ने भी लोगों को जागरू करने उनके मदद करने के लिए सोचा, इसमें सब मैं भी वोलेंटर के रूप में बहुत से समयते में कुछ कसी में आया हूँ. It all started with formulating a set of guidelines in tandem with the COVID-19 safety measures, ensuring health and hygiene before initiating any kind of communication with the community. These guidelines were percolated and translated to the teachers and different stakeholders of BORDE's education model. Everyone was sensitized and made aware about the guidelines through online trainings and community reach. Corona की guideline तैयार की गई जिसको हमको फोलो कैसे करना है बताया गया. जिससे हमारे अंदर जो डर था, कोरोना के प्रती, वो एक दूर होने लगा. तो यहाँ पर जैसे हम साथ में आये तो और कॉमुनिटी में आके यह एक अलग तरह का द्रस्च्य था. मतला यह अलग दुनिया थी. सहर में हम ऐसे नजरबंद होके जी रहे थे और यहाँ पर पता नहीं कि COVID है या नहीं. मैं तो पहली बार लगा कि हाँ पर कुछने, लोग हम को देख रहे थे कि यह कौन है? सरव पर्थम अमने सबसे पहले लोगों को COVID जागरुकता परकारे किया, जिसमें लोगों को समधाय में जाकर उनसे COVID के बारे में बताना, इसके बचाव, लोगों को जागरुक करना, लोगों से बात्चित की गई. और ये एक लंबी बिमारी है, वैस्विक बिमारी है, तो ये सोट टाइम में अकम समय में जाने वाली नहीं है, तो हमें लंबे समय तक इसके साथ जीना है, तो उससे कैसे उसका सामना करेंगे? पर उने बताय गया कि इस से जादर दरूत नहीं है, इसके हमारे को उपाय करने चाहिए, तो हम मास्क लगागे रखना है, दूरी बना कर रखना है, बीदवार वाले चेत्रों में नही जाना है, गर से बार आवसकारी होने पर निकलना है, तो और जब गर से बार आप जाते पर तकिन ओन निलिया चुछ इंडुकर्वर्ण online teaching model in India 320 million students have been affected by COVID-19 school closures the board shalas of both shikshah samithi spread in different rural and urban slums of Rajasthan remain no exception our children have been studying for many years so there was a very good study and now our children can't go there the disease was such a thing that children are sitting at home हमारे पढ़ाई हो नहीं पाई बच्चों की हाला थोड़े खराब होने लगे तो स्कूल के सार हमको जानकारी देने के लिए आए यह गोवर्मेंट ची आए कि इनको ओलाइन बच्चों के जो हैं और उनको ओलाइन भी पढ़ाए जाएं जिसके कपूटर से लेप्टोप से त तो बाहर बच्चों के बारा तेरा जार रुपए का मोबाईल आता है वो जुटा नहीं सकता संसादन ओनलाइन में एक अजीब सी समस्या है कि आप कितने बच्चों के पास जुड़ पा रहे हैं ग्रामीन एरिया आज में पहली बाद तो नेटवर्क उपलब नहीं होगा प्रोपर रूप से दूसरे समस्या आएगे कि बच्चों के पास एंड्रोइट फोन नहीं है एक ही परिवार में तीन चार बच्चे हैं जो अलग-अलग क्लासेज में अब आप एक ही बच्चे को काम डाल रहे हैं तो एक ही मोबाईल पर चार बच्चों का काम जा रहा है अब वो काम कितना कर पाएगा बच्चा यह जो एजुकेशन का सिचुएशन था जो हमारे इस उम्रेन और थानागाजी ब्लॉक के बच्चे फेस कर रहे थे वो दो प्रकार के इशुस थे जिसको हम लोग डील कर रहे थे इस समय एक और इग्जिस्टिंग प्रोब्लम है जिसके साथ हमारा पूरा सिस्टम और हम लोग जूज रहे हैं कि गुणवक्ता पून शिक्षा बच्चों को किस प्रकार से मिल सकती है और इसके साथ जो हमारा ये कोविट का सिच्वेशन एक पंडमिक मिक्स हुआ पूर बोडश शिक्षा समिती इस इंपर दान एड़ कि अधिशन मॉडल एड़ को प्रोड़ कि बड़ी लड़ की जो पार चुकी है जो पॉलिज जाती है उन बच्चों की बड़ बच्चों की मीटिंग भी उनने बात की कि बड़ी बढ़ हराब हुरी है मूलता यू हमारे कम्यूनिटी के लोगों ने ही हम से आकर केस में कहा था कि सर हमारे बच्चों की बyt सम्य से पढ़ाई नहीं हो रही है और आप काफी सरोकार रखते हैं इस चीज को लेकर के काफी हमसे बात भी करते हैं बच्चों को पढ़ाई लेकर पूछते हैं चिंता रखते हैं तो अब आप ही बताईए इसका क्या रास्ता हो सकता है समुधाय ने यह कहना शुडू किया कि हमसे तो आपको हो सकता है कोरोना पर आप जिस तरह से रहते हैं आप से किसी को कोरोना होने की कोई संभावना नहीं है तो समुधाय का यह जो विश्वास था कि अगर ही हमारे बच्चों के साथ भी काम कर रहे हैं तो हमारे बच्चे पूर्ता सुरक्षित हैं वो एक बहुत महतुपून मैं कहूंगा एक एलिमेंट के रूप में इस पूरी प्रक्रिया में उभर कर आया Bode has learned in its different interventions that community ownership is the foundation of any successful education model wherein school management committees have always played crucial roles even during COVID crisis the SMC's played poignant role in enabling access to equal and quality education across the community तो सबसे पहले चुंगय और्गनेसेशन लेवल पर हमारे डिरेक्टर साप में एक मीटिंग बुलाए और उस मीटिंग में इस मुद्दे को लेकर बातचीत की कि कैसे हम इस तिती में बच्चों को उनके पढ़ाने लिखाने की जो पढ़ाने लिखने की जो मामले हैं उस में कैसे मदद करेंगे और क्या तरीका हो सकता है तो SMC के साथ ही हमारे साथ हैं और उन्होंने कहा है कि पूरी जिम्मेदारी है कुछ भी करना पड़े हम आपके साथ हैं लेकिन आप बच्चों को पढ़ाओ उन्होंने में आमंत्रित किया है उन्होंने PEO के पास भी गय कीजिए उसके कोड़ियंगम काम कर लेंगे बोट के काम में हमेशा बच्चे और उनके अभिभावक उनका समुदाए यही प्राइमरी स्टेक होल्डर की तरह हमेशा रहते हैं तो जो भी काम किया जाता है उसमें हमेशा यह ध्यान रहता है कि कैसे बच्चों के लिए सबसे श्रेष्ट काम किया जा सके तो इस व्यवस्था में यह स्वाभावित था कि यह सोचा गया कि कि किसी न किसी तरह बच्चों तक पहुँचना है यह जो समवाद शुरू हुआ और समुदाय की एक आविशक्ता और एक पहल मैं कहुँगा इन समवादों के जरिये से उभर कर आने लगी तब धीरे धीरे एक निर्णय मैं कहुँगा वहीं पर इन समवादों में उभर कर आने लगा कि हम बच्चों के साथ में किसी भी तरीके से सीधे कार्य की शुरुवात करें Community और Parents के साथ में बच्चों के साथ सेक्शन कार्य करने के पूरी रूप रेखा तयार की गई और स्कूल लेवल पर पूरे स्टाप के साथ में किस तरीके से बच्चों के डोर-टू-डोर शिक्षा है, वो निरंतर और नियमत रूप से कैसे उसको जारी रख सकते हैं, पूरा मुवमेंट प्लान वनाय गया। तो हमने इस तरीके से यहां पर समू चलाना शुरू किया, शिक्षा घर बनाए, छोटे-छोटे समू जिनको हम कह रहे हैं कि हमारे प्रतेक घर को ही शिक्षा का विध्याले बना दिया, शिक्षा घर बना दिया, अपने सेंट्र हैं, जैसे गुरूजी पढ़ाते हैं, इसमें सब्सक्राइब बच्चे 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 The advantage of having these volunteers in the center of the model was that these volunteers were alumni of the same schools and were well aware of the pedagogy and teaching methods of bodhshalas. इस पूरी प्रक्रिया में बहुत सारी चुनोतियां आई हमारे जितने शिक्षक साथ ही थे और अगर हम बहुत छोटे सम्मुहों को शिक्षागर के माध्यम से जोड़ना चाहते थे तो उसमें हमको ये समझ में आने लगा कि जो शिक्षागरों की संख्या होगी वो बहुत जादा होगी और सभी बच्चों तक हर दिन पहुंच पाना लगभा संभव कारे होगा ऐल्मनाय और वोलुंटियर प्लस टीचर और चिल्रन इन सब को मिला कर एक ये जो एक मॉडल है शिक्षागर का इसकी शुरुवात हुई इन दू ताइम मोर दन 800 सच शिक्षागर्स और लेर निंग सेट अप वेर मोर दन 4,000 चिल्रन आ विंकेटर दू विद कॉलिटी एजुकेशन फर पास 120 देज नव जब ये सिच्वेशन देखी तो मुझे लगा कि क्यो नहां मैसा काम करें क्यों हमारे भाईवन्दों को जो अभी छूट गए हैं मेरे छोटे भाईवेंड जो अभी इस पैनेडेमिक सिच्वेशन में इधर उदर घूम रहे हैं क्यों हम उनकी सायता करूँ इसलिए सर ने हमको प्रेरना दी हमारे पास मिटिंग में बुलाया हम लोगों को प्रेरन सकते हो क्या हम आपकी मदद पूरी करेंगे उसमें उसके बाद सोचा कि अगर हम इन पर थोड़ा बोट द्यान देंगे तो शायद अब एक वो रहेगा नुशासान साथ तो यह पढ़ लेंगे ऐसे पढ़ाना सही है क्योंकि अभी अभी तो पतानी कब खुलेगा यह सुब क्योंकि अभी अभी तो यह पास मसंपरक मेन आते हैं मैस में योगदान देरा हूं यह मेर को बाद अच्छा लग रहा है कि इस स्कुल मैंने पढ़ा है उसी स्कुल के बढ़ाने को पढ़ाने का मुझे थोड़ा असर मिला है और जो हम पढ़ादे है उसमे थोड़ा बाद में आते हैं तो यह अनुड़ा है और अच्छार बॉड़ा है पढ़ा है कि बढ़ाने के नहीं थोड़ा है उसके लावा पिछली खाट वहाँ देड़ाए उसके लाव पिछली क्लास के अधर चेज़ कटाँ चाड़ा ज़े इन और जैसा किश्व किताब मिल के तो सा सब्सक्राइब करते हैं अब इस समय हमारे बचों की बहुत अची पढ़ाई चल रहे हैं गुरुजी टी एलम लाते हैं यह बच्छों को पढ़ाते हैं और हम भी उनकी मदद करते हैं इस कोविड के कारण जैसे मैं यह पढ़ा रही हूं एक मैलाओ करके भी इतनी दूर है गर और यहां पर मैं हूँ फिर भी हम इतनी कट्णाय में मतलब बच्छों के साथ लगे हुए हैं डेली जाते हैं तीन-चार किलोमेटर उनको पढ़ाते हैं वहां पे मैलाओं को भी अखि उनकी आवसिकता क्या है उसकी नारी उसकी अकोड़ीख आमपलान बना रहे हैं उसको कारिय दे रहे हैं और असन से कर रहे है तो हम बहुत अच्छा लग रहे हैं तो अबेग्या लगा है थ Imma वहां पर पर पढ़ने लगे तो सभी बच्चे पूनरुची के साथ एक नए उत्सा के साथ ऐसे बहमे वहाँ पर पढने लगे On the other side, the teachers at both ensured that comprehensive teaching, learning materials in the form of worksheets, kits, etc. were designed and circulated, keeping in mind the availability of supplies and resources in the vicinity of the learning centers दो बातों का हम लोगों ने विशेश धिहान दिया कि एक तो जितने भी बच्चे हैं जिस भी उम्र के हैं और जिस भी कक्षा के और जिस भी स्तर के हैं वो एक टाइम पर खाली नबट हैं इसके लिए जो design material का लिया गया उसमें अभी भावकों को बच्चों को और जो हमारे volunteers हैं उनको तीनों को ध्यान में रख करके उसके instruction को जो है वो design करने की कोशिश की गई है उसमें और design करती समय 15 days का module हमने रखा है 15 days का यानि की सिक्षक यदि दो या तीन बार वहां जा पा रहा है तो वो 15 दिन का जो material है उसको बच्चे स्वयम अपने इस तरह पर कर सके जिसके अंदर जो resource group है और जो सिक्षक साथी है जो इस विसर में काम कर रहे हैं उनके feedback को इसमें सामिल करते हुए उनकी मदद से इस सामगरी मेर्मित हुई है और इस सामगरी को लेकर के बच्चों के साथ काम किया जा रहा है इस मॉडल पर काम करना या ऐसे कारे को कारे को लेते हुए ऐसे चैलेंज को लेते हुए प्लानिंग करना और वो material डिवेलप कर पाना यह हमारे academic leaders और सिक्षकों ने सिखाया TLM जो teaching learning material है वो अगर सिक्षक ठीक से खोज करें तो बच्चों के आसपास उपलब रहता है और सिक्षक की सोचने समझने की समता पर निर्मर करता है कि वो कंग्रों में भी TLM निकाल सकता है तो आपर हर एक बच्चे की नीड को ध्यान में रखते हुए उनके साथ में टीचर्स के द्वारा काम किया गया तो उसमें एक बच्चे को और गहराई से समझने का जैसा हमारे टीचर साथ के उसे अनुबम आया कि उन्होंने एक बच्चे को बहुत ही गहराई से हर एक बच उसमें कौन बच्चा किस तरीके से प्रोग्रेस कर रहा है, उसमें हर एक बच्चे की प्रोग्रेस को उसमें दर्ज किया जा रहा है, तो हम यह नहीं कह सकते कि बच्चों के साथ में पहले की तरह काम नहीं हो रहा है, और भी अच्छी तरीके से हर एक बच्चे के साथ महां प पे हो रही है तीचर के पास मोबाइल है और एक स्पीकर की डिवाइस है वो जाकर शिक्षागरों में पांस साथ बच्चे जो भी है वही पर जाकर इस डिवाइस को यूज करके आउनलाइन मटेरियल यूज करेगा तो वो एक तरह का महौल वहां पर क्रियेट कर पाएगा और सारे लर्निः अबजक्टिव को लेते हुए हम इस पर छेतर बार काम कर पाएगे उसके लिए मैंने जैसे की फोन में तानपुरा रॉनलोड किया हूआ है उसकी जाईता से बच्चों को करापारी हूँ मैं उसकी साहथा से बच्चों को करा पारी हूँ है वाल शिक्षा घर बांस्तौर्ब जाया हो रहा था तो फोटोकोपी मसीन उपलब्द करवाई गई तो इस तर के अनुसार अभी बच्चों के जो लेवल के अनुसार जो वक्सीत हम ठीक से आराम से बना पा रहे हैं और उसकी फोटोकोपी करके बच्चों तक पहुंचा पा रहे हैं हमने यह सोचा कि जब हम यहां रहेंगे और यहां रहते हुए जब हम रोज आवा गमन नहीं करेंगे तो स्याइद जो कोरोना है उससे हम काफी बचाओ कर सकते हैं ऐसा सोच कर हमने यहां सिक्षाले में विद्दाले में रहना सुनीशित किया पंदरा दिन हम स्कूल में रुखते हैं यहीं खाना बनाते हैं यहीं सोते हैं अलग-अलग सब सिक्षकों की अलग-अलग व्यावस्ता है एक-एक रोम में एक-एक सिक्षक रहता है और जो खाना बनाते हैं उनमें भी आमने टीम विवाजिन कर रखी है चार-चार लोग है जो दूरी बनाके और अपना खाना बनाते हैं। पर इस तरह का कोई प्रभावी शिक्षन का मॉडल सभी बच्छों के लिए बनाया जा सकता है। हम गजबेटे ही पड़ाई करते हैं। और हमें किताब मुड़ गई हैं। सब में हम यह इंपर लियाते हैं। वो तक्षे पड़ रहे हैं। वो जो पहले था, वो तीरे तीरे यादोने लगाया हैं। इस एंटाया community-led model with teachers and volunteers at the core of Shikshagharz and Shikshalaya has been playing a pivotal role in successfully ensuring access to quality and equitable education across the marginalized sections of the society. Shikshakai Suraj hai Nikla, O Raha hai yab yo jala, आखे खोलो हम कभी है लिखना पढ़ना, हम कभी है आगे बढ़ना, तुम भी बोलो उम्र चाहे जो भी हो, मैं कहूं और तुम कहूं, कभी भी, कहीं भी हम को पढ़ना है, आगे बढ़ना है, तुम भी बोलो तुम भी बोलो तुम भी बोलो ऌतुम पढ़ना है आगो बोलो बूड़ना जी को छोम्रोडर को जाइन चिक विए लिए ऑफ उनाजरी प्रावोडों advance me definitely we are slightly over shooting the time and I think the last immediately our silver energy to set the team for our discussion for the family Thank you very much it was really a very good initiative y'all shed gives us a lot of hope we all know thing the for which situation even without provided दोटेदीใuryाी तेक्पड चाहिन इए अवीदिट बोगले इसक्ट शोफ बोग versão or the challenge does become so high after and there are certain very scary data coming up for example loong guy is talked about more than 10 million more girls secondary education age group we'll be out of school because of this because of kobe it there was also one study which I did off save which said that 25 to 35 percent दोन लोस्टे लोड में या लोस्टे शोरिक, वे लोले भी हो कि अधियों व जाए वे लियं आपर वाओनाने लिए हो इना लूग्स को ऑूग अ वॉज कि अवाला हुआ हो ए रहाप अल्याद कि यहां है कि अवाल है वाले हो और अवाल पोट ए यह वाल हो बट इन अल्ट ग this call is to work and not to leave it for the family to work and there are 3-4 oz children who gets it. It's always the boy cheque. There are many-many such initiatives that have come up with lots of good strategies but I also read of one initiative by Haryana government I don't know who is supporting that which talks about how they how the government has taken up this role and ensure that there is this kind of volunteers working and with some teachers being paid now we have and we just heard this very wonderful presentation by both talking of a range of strategies to reach out there has been direct reach out there has been a blended model of reach out and technology and there has been technology we have such a robust and experienced and learned panel we would like to raise a few issues for you to or to show us the light of the day for example let's look at equity first if you look at equity is a model or the strategy addressing is the issue of equity in all respects digital gender location socio-economic are we addressing that then we come to volunteerism wonderfully this initiative has shown how the alumni has been used the teaching was done by both both Shala teachers but after that it was the alumni and alumni coming up and doing this if it comes to others can they use Mina Munch Gargi Munch scouts and guides NSS whatever there is there train them then also the panel would be requested to throw out on what should be the training what kind watch what kind of curriculum can be taken up I come to the next issue of parenting parenting becomes a very important factor in this COVID situation and even when schools open we know that more and more it will be dependent on parents to carry on the education that they are having in school lots of homework would be given lots of project work they will be doing how is it that we involve the parents and there have been some very good practices across the country across the world if some key ideas can be shared with us okay how can parents take this up how can parenting be an issue and what to do it teacher education what would be the components of teacher education how should that happen we saw Sasha doing a online training of teachers how what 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 more can be done what should be the key components of teacher education protection I as I was seeing the program I saw protection is a big issue because you have a person going to the field who has an idea of child rights so the person can always identify our child being sent for labor is there a child marriage happening is there some kind of every use and how are they going to counsel parents to have confidence in the education system and send them back to school with schools oh next I come to community school interface wonderful initiative which shows that community has come together to work what's going to be the role of SMC what is going to be the role of PRI in Rajasthan we can talk of the panchayat elementary education system but there must be many more so what are we going to do what is going to be the interface national education program doesn't speak so much about community engagement so how what are the recommendations that we are going to make for community engagement space the board the last video we saw which showed that there was a lot of space in the village but when it comes to urban how can this be transfer to urban area and the whole question of scalability can the government scale it up and how can the government scale it up can the government do it on their own or the government has to take the support of civil society organization that has a good reach to make this make this a reality make children continue their education and the whole thing of government civil society partnership what is the structure we are seeing what is the framework we are seeing for all this and the most effective what is most effective is it online is it a blended approach or is it direct approach and finally for the curriculum I would say that in emergencies we have always heard build back better in this case can we talk of build learning better can curriculum become more holistic what are your recommendations I we are looking forward to your the the panel discussion over to Sasha thank you and I think you raise very important points and clear the complete landscape for discussion I will go for the next presentation which is by by Professor Jalal Jalal sir is an eminent education in India one of the leading educationists and has been director of the literacy mission and has been very key positions in the government and entire education landscape of South Asia so I had a conversation with him yesterday he has certain technological issues to immediately join from the zoom so I'm going to play some of the audio clips that are there after the conversation clearing his view on the some of the issues which Shuladna ji has rightly raised so I'll ask the technical team to start the audio audio so Jalal sir so you must be able to justify if there is no universal availability of the facilities to every time or every form so this is the way independent reading writing comprehension understanding and reading and speaking listening reading writing should be integrated together so this pedagogy of learning with all the four major processes speaking reading and writing should be in the program which is not done in the school so this is a new pedagogy so this is a new pedagogy it has turned out before you have to give the student so this is a new pedagogy number one of the classes so this is a new pedagogy so this is the first course of the school so this is the second course of the school और ओही नायनाय सब्जुर सिखा है, उसको इस्तेमाल करते रहे. So, oral interaction will be the most important, early outcome of this program. And then putting it down to a writing stage, with a lot of errors and there to be corrected, taking selective punctuation, सारे किसमें सिखना है. यह तो सिखना है, पढ़ना लिखना लिख्षा है थी, earlier pond में, जो बिल्कुल नहीं होता है कक्षा में, उसको सही जैंसे सिखाना है. और इस चाक्रा खत्म करके इंत्यान के दिलिवास के इंत्यान के लिए त्यार होगा, यह जो tradition, pressure on the children and the system, और नकल करके पास करो, जो भी लेखें उसको जैंदा नंबर देखें परेंट को खुश्चा को, यह जो distraction होता है, hypocrisy होता है, इसको आगे बढ़ाने को लिए यह प्रोग्रम नहीं है, यह प्रोग्रम तो बच्चे को सही लेख से सिखने का लिए तैयार करना, और इसको लिए प्रोग्रम नहीं है, जो तो आगे बढ़े है, वो समझा सकते हैं, यह सब कॉपटी बलाणी और सोचल बलाणी को आगे बढ़ाना है, और इसको लिए मेट्रियल चोटे-चोटे टास्क के तैयार करना है, किताब रखने का कोई ज़रूरत नहीं है, किताब रखने का कोई ज़रूरत नहीं है, जो समझना चाहिए कि जो शिक्षा का स्तार बच्चो को है, तो ज्यादातर बच्चो को उस कष्टा को स्तार पे होना चाहिए, उस स्तार पे नहीं है, उसको बहुत नेचे है. पूछना है शिक्षकों को पूछना है और पिर आप कहेंगे अगर यह अंतर है जरूर रही है तो ऑगर बंदद करने को यह तरीका ढूंगा है वही तरीका ढूंग के हमने ये कर्षा में आपस में वेट के जो फुर्यारी सिक्षा है उसको आगे बुराने को लिए आप भी मादद करिए और पार बार इस्पुल खोई जाए ने लगातार आप आप देश्पुले को पारा में पटब बात पर आःए, नहीं आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो इसको लिए आप जो प्रचार चाहिए, अरजिकारी आए, उन लो कि अधिकार को प्रोयोग करना है दूसरा बात है कि स्कूल के मैनेजमेंट को तरीका भी बदलना है कि यह लगातार यह बच्चा को शिक्षा में आगे बढ़ने का लिए जवाब नहीं होना है जो काम हम कोवीड में शुरू करेंगे यह एक कोलाबोरीटिव प्रोग्रम विटिले कॉमुनिटी पेरेंट्स एंदी कॉमुनिटी लेडर्स एंदी स्कूल अधरर्टिज और इस दिनों को आपस में मिलाने को लिए तैंस भी संगठन बोद देशा यह आपस में सब को मिला के यह नाय दाइकास से बच्चे को जो कंपिया रहे गए इसको किसे हाल करें और साथ-साथ चिलिवस को भी तयार करें, यह बहुत कव़़ें काम हैं इस कव़वें को को करने को लिए और ज्यादा मिहनत करने पड़ेगा और ज्यादा समय देने पड़ेगा तो स्कुल सुणा कि देखे कुन सा प्रक्रिया तब से जल्दी से जल्दी बच्चे को आगे बढ़ाएंगे इसको बदनी तरीका क्या है कि एक्सपर्ट एडवाइस डेटा कलेक्शन अनालीसिस यह सब चाहिए इसलिए समुदाय को प्यार करना है यह मौकर मेरा है इसको तोना है उनको जवाइक जब्ना है तो उनको जो स्कुल से दिल्रा था वो नहीं. जो बच्छे को सारे सुद्याइब लिद् efforts आप disturbance कर रहे हैं.. माता पिटा को भी prince कर रहे है!! कि घरिग माता पिटा आइश्टे घर में परिए his or environment नहीं है , इसने पड़ने का लिखने कर इसके पिछे आए बच्यक को देमाग पीछे है मंध-बूदि है यह सब कहें के, यह class divided society में जो गरीब है, उसको गरीबी रखना एक चरिका बन गए है. गरीबी ही जो ही है. यह प्रक्रिया जो philosophical प्लिटिकल अप्रोच है, इसको बर्तरा रखने को लिए बुरोक्राश्री और मेडी ख्लाश एह दबॉल डाल गए है. I want to say that's regular, simple casebook तो रख सकते हैं, मगर most simple language में rhymes, simple stories, इसको सब बच्चे अच्छे राइंच से पढ़ना से पढ़ना से इसको इसको acting कर सकते हैं, इसको सवाल जवाब कर सकते हैं, जबानी कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, और open-ended questions दे तो उसमें चार्पास लाइन लिख सेकें, यह जो सहर सहर मेट्रियल देके, with lot of illustration, lot of pictures देके, lot of material for group learning, यह देके उसको सिखाने का कोशिश करें, और बहुत खोश रखेंगे, ज़ल्दी ज़ल्दी बहुत कुछ सिखेंगे, जो कि foundational learning है, जो missing है in school में, इसको दीजे इसको स्राइसर बाद में होगा, प्रक्षमी करेंगे. जो सिखेंगे, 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 और इसमें I think कुछ बहुत ही important points है जो जलाल सर ने रखे हैं कि technology का अगर universal reach है ही नहीं तो हम उसको वैसे भी कैसे justify कर सकते हैं और बहुत ही basic or competencies पर एक integrated model को बनाने की अभी आवेशकता है और जो learning regression है उसको address करने की need है and accountability and community के साथ काम करने का जो है element वो आज के दौर में बहुत ज़्यादा ही में है और उस पर काम करते हुए ही हम शायद post-covid scenario जो भी बनेगा उसके लिए एक बहतर स्थिती पैदा कर पाएंगे और इसलिए आज की तारीक में हमको उस vision के साथ उस भविशे के स्थितियों को ध् स्यां में रखते हुए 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 है वे है प्रोविख सब्सवयार घंह हुए हीन वे रखते हुए फोर थे और फोर सै घस्व Meश की को अजय को प्रिंपरा है कर दो संद Two यह है बहुंसर णिई लिए फिरहें पन के लिए पीट आंट रेखर यह इन अश्या...Te takते है University which has really done a significant contribution and at this moment he is a professor in Central Institute of Education Nile University so I'll immediately ask shamji to let us know about his reactions on the model and his general observations on the situation and what he thinks should be the future course for education in India thank you Sasha अपका साश्रा का प्रसेंटेशन और योगन जी का प्रसेंटेशन और गीडियो मेरी तो बहुत ही महतुबूरन आगी एलिए आगी अधिरियंस था मुझे इन बहुत अप्रचुनिटी मुझे मिला आगी थे बिखने की लिए तो समझ ने की लिए शुलगना जी, कही सवालें हमारे सामने रिखे हैं, मुझे लग रहा है कि पुरा उसका जवाब देने का काबिलियत मेरे परस नहीं है, मैं सिर्फ ए कहूंगा कि यह मैं जो यह अभी हम ने देखा, सुना, इन से क्या लेसंस, at least what are the take-aways for me, उसके बारे में में अंशुप में मुझे लगा कि, we understand that, you know, upper middle class, उच्चा मध्दिवर्व अमारे समाझ में 10 प्रजिशत लग बग हैं, but फिर भी सार्वजनिक नीती के ट्षेत्र में, public policy के ट्षेत्र में, the dominant template, the प्रबल द्रिष्टिकोन, जो है, वो ए मध्धिवर्व का needs और मध्धिवर्व का context है, unfortunately. ए गरिबों का, marginalized का, जो गूरल अरियास में रहते हैं उनका, और खासकर के, मेरलाओं का, बच्यों का, और socially marginalized segments का, इनका realities को थोड़ा कम नजर अमें रखते हैं, हमारा public policy. यह बोट का जो अपरोच से मुझे लगा की यह, इस जो द्रिष्टिकोन है, उसका आपने मुलट-प्लट किये रवर्स किये. of a middle class centered uh way of looking at public policy and um which uh one of the major lessons i learned is that uh you know different contexts is different programs in a country that is celebrating now this whole idea of one country one rule and one law and everything one uh in that this whole uh a joe um summer yes so much your different context ke liye different programs ka zarurath hai a joe samaj ek uh a modesty modesty ke saath only when you are so how america health se aapne uh accomplish kiya hai uh-huh jaha apne center main uh but chungka context raka oh usme se aapka strategy or second uh um aspect to us that happen and this is very different by the way this is very different from some of the systems which i am familiar with at least in delhi here ka municipal corporation delhi schools yeah delhi government schools ke sandharp may make as a town key because central vision the online was a major uh major solution to the problem and that was considered to be a major solution but it turned out to be that it was excluding a whole lot of people not just that it also was excluding teachers so delhi they said share made teachers a government school teachers uh uh yeah pura vacation may um uh both sarah dosari cheese dosari com kia or rashan distribution ke liye or you know or b which sarkari kamong ke liye uh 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 inka teachers ka deployment hua hai uh teachers ko sirf public policy ka instrument or uh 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 ke tarah say derek kai uh uh tendency yeah uh uh so yeah uh uh so yeah what uh joe oraha haike centralized unanay kuch uh teaching material or video lessons benate hain or teachers ko ka tane hain ki aap whatsapp message ka through yes abh dj ka sab teach students of course it is uh very unsatisfactory because it covers only a very few people 20-30 प्रदिश्रत लोगों के पास यह सबसाधन है वो भी जैसे सुलगनाचीक ने कहा कि वो सुर्फ एक स्मार्टफोन होगा एक परिवार में वो तो बच्चों के साथ स्खास करके बच्चों के पास वो मिलना बुट मुश्किल होगा तो यह teacher empowerment is a very important thing and teacher collective empowerment I mean you what you and your strategy was basically focused on children but the the major aspect of your strategy was to get the teachers together and and then fan out and have a direct outreach मुझे लग रहा है कि यह इसमें से एक एक इंपॉर्टन लेसन है for the larger public policy and similarly the teacher community partnership a community ka ownership अगर नहीं है तो यह दिमांड साइड पे एक प्रोक्तिव रोल if we don't attribute a proactive role to the demand side हम शायद अमारा जो भी strategy है वो कापलियत शायद नहीं होगा क्यूंकि यहां एक हम अमारा अमारा गौटना अमारा आमार इमाज़िशिन में we consider families and community as only passive recipients so instead I think and and rights perspective of education is actually completely forgotten and we need to really place the community and the child back into the center and education should be seen as a matter of right तो यह सब मुझे लग रहा है कि एक पूरा हमारा नियाय वेवस्ता है और पुब्लिक पॉलिसी धान जा है उसमें एक मानुवी बात है असंप्शन is that you know what applies to the middle class मध्यवर्प के लिए जो सथल ले वो सब के लिए अब को पता है कि last two days how much of publicity has been given to the JEE examination just because it covers a certain kind of people and the highest court of the country the highest levels of the government is involved in this whereas nobody believes nobody has any time to consider the crores of children who have been left behind through this gap and so lagna ji both sahih कहा कि तीन चार महिना का हो या ज्यादा हो वो जो गाप है लेर्णिंग आप है बच्चों के लिए तो बहुती is significant a ito eka cable thing so there is a there is a critical path the it is a part dependent a chunk of job because a your part dependent so early stages me other is a gap hota hey Bhavish may us who catch up karna or you know it's full foundation may um uh uh learning uh co base karna book both muskhil hoga so it's the nuksan kaha kaha koga pata nahi even for those children who are going to return to the school but as sulagna ji rightly said you do not know how many children are really going to actually drop out and even if they don't drop out how many are going to be marginal in their participation in the school it is uh both the problematic and sangir uh uh sander may both guys in this initiative is a major learning experience and i hope that there are other similar initiatives in other parts of india i think it will be a very good idea for us to collect uh you know learnings documentation from such initiatives and bring together an alternative to a top-down public policy which we are uh at the movement practice thank you sasha thank you thank you shaman and g for being so short and so correct and so direct anyway i just to summarize you have been uh shaman uh men and gina joe but i haki one size doesn't fit all or you have some coke yalrak nachaya we can't plan for one sector of the society and forget the others also he appreciated both program of the big deck being uh keeping the child in the center stage and he highlighted that how online in its different form may not success succeed for various reasons and uh he congratulated both for all the for for a lot of uh learning that has come up from this program thank you again and on this uh not taking any more time i'd like to invite uh dr dheel jingran to come and share with us his ideas uh i'm sure everybody knows that dheel jingran has been an is officer but he has a passion for education and he has joined language learning foundation and uh he has become quite a name in education all over over to thank you shulagna sabi ko namaskar or jesse aap sabna kaha uh both case experience ko uh uh sarana uh itni kari jay uh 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 लोग सामने आएं और जो ओनलाइन एडूकेशन का मिथक जो एक कलपना की उडान इस समय देश में भरी जा रही है उसका एक विकल्प प्रस्ट किया जाए विकल्प अलग अलग तरीके के हो सकते हैं जैसे साशा ने कहा सब जगे हमारे अपने वॉलंटियर्स ये टीचर्स न हम लोग छोटे बच्चों के साथ काम करते हैं जो कि कक्षा एक से तीन में हैं और बहुत सारी बाते हुई एक्सेस के बारे में कि स्मार्ट फोन नहीं है कनेक्टिविटी नहीं है एक उससे भी बहुत ज्यादा जरूरी चीज़ है उप्युक्तता की आनलाइन या जो वाटसैप पर या मुबाइल फोन पर एजुकेशन देने देना कितना उचित है चोटे बच्चों के लिए तो हम सब यह जानते हैं कि चोटे बच्चों के लिए और साइद सभी के लिए सीखना एक सामजिक प्रत्रिया है चोटे बच्चे स्वाध्यान के लिए self-learning, they will read and learn, उसके लिए तयार नहीं होते हैं, प्रफसर जलालुदी ने भी कहा ये, किसी बड़े के साथ सीखना उनका अच्छा रहता है, उसी के साथ वो सीखते हैं, बातचीत उनके लिए सीखने का सबसे बड़ा माध्यम है और ये बातचीत मोबाइल फोन पर नही अभाव है, तो अगर हम एक आप लोगों ने सुना हो, अगर डेवलप्मेंट सेक्टर में, there's a very common way of saying that whatever you do, जो भी आप initiative लेते हैं, the basic yardstick, the bottom line is do no harm, इससे कोई नुकसान नहीं हो, पाइदा अगर नहीं भी हो पाए तो नुकसान नहीं हो, पर जैसे आपने बताया कि ये जो अगर हम pure online की बात करते हैं, तो बहुत सारे बच्चे छूट जाते हैं, और समता की जो माप्तंड है, समता का जो test है, वो पास नहीं कर पाता है online education, और ये बात कुई है, पर मैं उसको दोहरा रहा हूँ क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है कि समता की दृष्टी से online education बिल करते हैं, हमारे खुद के शिक्षक ये volunteers ये खुद के स्कूल नहीं है, हम लोगों का प्रोग्राम इस समय 4,000 स्कूलों में तीन राज्यों में है, 36 गड़, हर्याना और राजिस्थान, और हमारी ये responsibility है कि जो सरकारी स्कूलों के शिक्षक हैं, उनके साथ काम करें, प्रशि हमने अपने पिछले कई सालों के काम में देखा है कि बहुत सारे शिक्षक हैं जो बदलना चाहते हैं, जिस तरह से काम हो रहा है, और हमारा फोकस इस पर है कि classroom की प्रक्रिया को बदला जाए, जिससे कि अभी जो रट कर, नकल करके काम होता है, वो बदले, बच्चों की भा काम जिसमें कि बच्चे थोड़ा बहुत mechanical चीजें सीख ले पर सोचना, समझना, वो काम बहुत कम होता है, तो ये सब बढ़ाया जाए, और ये हमारे पास एक अंतराल है, ऐसा समय है, जब हम शिक्षकों के साथ और बाकी लोग जो शिक्षा विवस्था में हैं, उनके साथ आप डायलॉग कर सकें, कि शिक्षा विवस्था में क्या बदलाव आना चाहिए, मैं इस पर आउंगा कि हम बच्चों के साथ क्या काम कर सकते हैं घर पर इस समय, वो हम कर रहे हैं, पर मेरा ये मानना है, और हम इस पर काम पिछले तीन-चार महिने से कर रहे हैं, कि ये स्कूल खुलते हैं, उस पर बहुत चर्चा हो, और उसका एक विजन क्रियेट हो, जिसमें स्कूल और समुदाय का जुडाव, और शिक्षकों का अभिवावकों के साथ जुडाव, वो बहुत महत्वपूल चीज है, तो ये एक समय ऐसा है कि हम लोगों को शिक्षकों के उसमें कहा जाता है, teachers will consume the content, consume मतलब वो उसको अंदर ले लेंगे, और आप देखिए जो परिवर्तन हमको लाना है कक्षाओं में, कि बच्चे बातशीत करें, बच्चे सोचे, समझें, उसके लिए teacher के beliefs and attitudes, जो उनकी धारनाएं हैं, मानिताएं हैं, उसमें dialogue के साथ परिवर direction में हमको online की बहुत सारी चीज़ें हम use कर सकते हैं, मैं आखिर में जो हम लोग कारिकरम इस समय चला रहे हैं बच्चों के घर पे सीखने के लिए, घर पे या समुदाई में, मैंने जैसे कहा कि थोड़ा अलग है क्योंकि हमारे पास volunteer teacher नहीं है, हमारे पास एक coordinator हैं, जो एक व्यक्ति हैं 50 स्कूलों के उपर, या 50 गाओं मान सकते हैं आप, 40-50 गाओं के उपर, वो एक catalyst का काम करते हैं, facilitator का काम करते हैं, करोना के समय से पहले उनका काम था कि classroom में जाकर, जो government के CRC, BRC हैं, उनके साथ उनसे अलग जाकर teachers को बदलाव लाने में साहता करें, पर अब वो पूरी तरह से इसमें जुटे हैं कि किस तरह से हम teachers के साथ काम करके, ये देख सकें कि teachers बच्चों तक पहुंच रहे हैं, या बच्चे school तक आ रहे हैं, 4-5 जिस तरह से भी सुरक्षित रूप से आ सकते हैं, चतिसगर में कुछ महला school शुरू किये गए हैं, तो उनके सा जो block coordinators और अन्य कारे करता हैं, समुदाए, और जो सरकारी सिस्टम में CRC, BRC सर के लोग हैं, और ये सब एक design बना ऐसा कि किस तरह से हम बच्चों तक सामगरी पहुँचाई गई, इसमें की workbook है, और हर बच्चे के पास workbook और पढ़ने के किताब, और कुछ जगाओं पर पुस्तकाले से किताबें जो हैं, सब स्कूल से निकाली गई, और इस तरह की सामगरी बच्चों तक पहुँचाई गई, ये करीब एक महिना, डेड़ महिना पहले हुआ, उससे पहले हम भी WhatsApp पर काफी निरबर थे और अच्छे अच्छी तस्वीरे देखते थे, WhatsApp पर कि घर पर और सारविजनिक स्थान पर बच्चे इखठा हों, और उनको या तो लोकल वालेंटियर, वालेंटियर को हम अभी पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हमारा मॉडल जैसे मैंने कहा अलग था, हम सरकार की स्कूली व्यवस्था के साथ काम करते थे, जहां वाले इंटियर या बड़े बच्चे हैं, वो साहता कर सकते हैं, फोन कॉल हर हफते कम से कम हर घर पे हो, हर पेरेंट के पास जाए, उनके पास अगर वो मैसेज दे सकते हैं, तो SMS मैसेज की बात है, शिक्षकों के लिए उनका भी औरियेंटेशन हुआ, किस तरह से वो बच्चों क के साथ काम कर सकते हैं, और एक चीज हम ये कर रहे हैं कि हर बच्चे का एक तरह से सतत आकलन की बच्चा कितना कर पा रहा है, क्या जरूरत है, कैसे सीख सकता है आगे, टीचर के साथ मिलकर, तो इसमें भी टीचर जो सामने आए, ऐसा नहीं है कि हर टीचर को करने का कुछ सर के साथ जोडने के लिए छुख थे और काम ऐसे शुरू हुआ कि अब जितने टीचर खुदी जुड रहे हैं उनके साथ शुरू हो रहा है और उसके बाद फिर और भी टीचर आना शुरू हो गये हैं महले पर बच्चे इखटा होते हैं कुछ तस्वीरे थी मेरे पास पर इस तरह से काम चल रहा है कि हर बच्चे को जायद हर रोज तो कोई nevertheless नहीं मिल पाती है पर हर दूसरे तीसरे दिन जहां वॉलन करका हो हर रोज महीं तो हर दूसरे तीसरे दिन एक दो में वट्चों के साथ काम होता है और बच्चों के पास जैसे मैंने कहा सामगरी है वो उस पर काम करते हैं और उसका एक आकलन होता है एक समझ ली जाती है कि कितना काम हुआ है बच्चे को क्या कठनाई है तो यह हमारा मॉडल है जो हम अभी तीन राज्यों में लगबग 25,000 बच्चों के साथ कर रहे हैं और आ साथ से पैंसाठ हजार हैं उनको जोडने के प्रयास में लगे हैं क्योंकि इन बच्चों के लिए सिर्फ वर्थ भूख देने से काम नहीं होगा क्योंकि इनके लिए तो सबसे पहले मौखिक भाषा विकास उनके आमने सामने कोई बैठ कर कैसे काम कर सके तो हम इस प्रयास म खुर्मी के लिक्रावां ए journée, कर yourself के लिए लिए जोड़ेंग है। उर झ्दिएसंड खे एक समय गोले हीरी जहने है और दुख मिल म्लें, जह चिए तरह के сам हैं, और जो जोया क्या इंवार जुते। जह सका है लोग क्या हुआँ जुड़ेंगर वुष्तार जुट जानेवाद जिसने अनलाइन थासक बेस रावट जिसने एंपरिंग को श्यूल है राव करें। तो जो आ थो भी इसंपर्टन आघ बिद करें। और अखें आधर जिर्डिशन को भी और आधर बेस्मार्ड आगाने थिसने जिक्जानेशों करें। focus and how we need to also evolve an alternative uh forum of discussion uh जो की एक पूरी अभी जो एक स्थिती बन गई है उसको एक alternative रुदान करें so i think these are very important points you raised uh our next analyst is Ramamohan who is the CEO of uh NSE Foundation and uh also uh जो हभी हमने Rajasthan or MPK Prajola project NSE is uh is behind all those programs and NSE Foundation is taking that model across uh the nation which is so much required and uh Jalal Sahib हो या धिर जी हो everyone has pointed out so i would uh ask Rema Ji to uh share her thoughts on the present situation and what and and in now how she looks at the future and the systemic questions large-scale questions because NSE is working at such a huge scale uh with uh with the this sort of a model in mind and that sort of insight so over to you uh Rema Ji most welcome and floor is yours yes my greetings to all the other uh esteemed panelists uh who are there uh with me what i can tell you is what uh we do and what we've tried to do and what we have tried to evolve over these uh you know very challenging times um um you know this is a very very strange situation that we are in to both a jeep si karis pati hai abhi jo ham log uh you know abhi jo experience karre jo sab kuch hai but kuch nahi hai i'm sure you will resonate with this ab sabko yeh samaj rae ga jo sab kuch hai or kuch nahi hai this is a time of extremes this is a time which is very strange jo aaj may be bohot salom pehle jo spanish influenza bolte hain bohut sarhi flu or epidemics aya huye hai tab shayad aise hua hai joe global shutdown hua hai you know where um but even that had usually it was in pockets and uh restricted to their geographies or to that continent abhi jo because of this air travel because of the modern nature of our way of life and living this entire thing has spread to a global context but at the same time is because uh we have access like we are alone we are isolated we are totally cut off like what yoghendra ji was saying we are totally wired here we have access to everything and that is why i always feel that this is an extremely challenging but at the same time opportune time kyunki humare haat mein sab kuch hai we are the creator of our destiny so we really need to relook at so many things that we are doing and uh yeh bhi ase uh hua hai this is again an opportune time when the government is talking about education we came out with the new education policy health ke baare mein baat ka rete that the you know investments in education and health bohot kam ho gaya tha jo chhe percent saat percent ya jada hoona chahiye yeh jo bot critical sectors meh hum one percent se ni cha agethe to how are we going to really deal with it at a very at a fundamental administrative and policy level kitna investments hona chahiye yeh sab batachit sab chal ra ta when this whole uh you know epidemic pandemic uh these things uh had broken out and uh one more thing uh i would like to really say is that india meh jo ho time of quantum jumping ho time matlab kai kai steps kai kai processes hum log skip karte hai to go to the next level now may kyo hi example de rhe hi ho aapko abhi samaj aega kyunki jab hum log education ke baare mein baat karre hai health ke baare mein baat karre hai hum aisa model dunna padega that is a quantum jump because jo phc is uh and the normal way of accessing health so abhi toh nahin ho paega and uh nse is working with a lot of elderly as a sector toh isme problems are in abhi joab or or agar school ke baare mein baat karre hai you cannot have a technology driven model kyunki jo villages mein apko data nahin mil rahe hai you are not able to get connectivity so there is no data line that has gone to the villages though they had a plan to do it so kafi cheez jo hota hai wo ham log abhi dubara soch ki quantum jumping karna padta hai so that is why i say india because of the scale that it has because of the diversity that it has we are going to be at a very important stage in evolution of the nation's evolutions nation's developmental evolution where we will need to fast track things and we will have to think things in a very different manner one of the most disturbing things um jo mujhe lag ra hai you know for me personally it's extremely disturbing is the fact that um you know this this widening like i said it's this extremes that we are facing today you know um is that everything is kept to the extreme jesse so let's say if somebody has money they have a job they have a job they have money on the other hand you have a person who's a migrant who's uh looking at a daily bread and butter and he doesn't have that so food becomes an issue so you're having extreme polarity which is also reflected in education how are we going to access it now when a child is from a middle class or from a higher income group so here you have a segment of of children who are getting so many so much of inputs and such varied inputs whether it is dance drama literature singing uh life skills and they are getting such a push to go to the next level and then you have a category of children from villages from rural areas from the lower income groups from uh you know whose parents are migrants who are shifting now here you have we are talking about regression in education and that is not just regression it becomes quantum regression because the lapse of the 1-2 months if we factor in summer holidays too okay two months or three months now it becomes quantum so here you have a child who's almost lost a year so this is the problem that we are having today and i know that we've all made our problem statements but you know what really saddens me is that just the past three few years you know we have been making somewhat of a progression in every field people are aspirational people wanted to do more women were being empowered communities wanted to go ahead people were willing to travel were willing to travel from assam to kerala for jobs uh there was more of integration and suddenly it's now being wiped out and that is what is really really saddening that we do not know we uh our company national stock exchange up jante now we drive most we drive almost 90 plus percent of the retail equity markets in india and we have um information on all the companies who are listed and um you know we also do internal studies we have research and everywhere it is quite evident that we are heading for some sort of a slowdown in various sectors except if it is insurance health and a few other sectors technology or something like that but the rest of the sectors are going to um are going to fall back on their delivery so the so the economic condition has also been uh impacted um impacted now i will so this is what i really wanted to tell you because it's quite alarming or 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 ek baat when we started out uh this residential schools the residential schools jo hum log soch te te that the girl is always left behind so there are always those communities who fall back who have issues that education is not about one generation it's over generations but not it's not about one person being educated it is about the family being educated and over over periods that is when you get a very robust community of people who are educated so when we look at that uh uh you know from from that sense it's very important that uh we look at we look at communities we look at parents we look at children and we look at understanding that these are first generation learners these are people who are triple disadvantaged tribals minorities girls women and how can we expect them all of a sudden just to come at par learning competencies and that was how we conceived this entire uh csr program which is our uh you know which is our flagship program we realized that the educational um you know the the schools which are residential schools which offer education to really um those communities those individuals those families that are left behind this entire developmental debate and conversations and access and all that these are the communities we need to go to so that is why we started off in ashim shala unicef amare partners same um we started off with wash retrofitting and then we went to education and then we moved on to rajasthan where we uh we we requested both to take up a similar model you know for education and we have another partner who's also doing wash similarly then we scaled up um into madhya pradesh all the educational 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 backward blocks of madhya pradesh now when sulagna ji spoke she spoke about she spoke about a wide gamut of things that we need to address in education right so what i will do i'm not going to get into that but i have a very short presentation this is the adapting to the covid and i must tell you here where we as an organization are talking about inclusive quality education linked to so this is where sulagna assisting comes in where you have employment and livelihoods sexual and reproductive health gender base and the inclusive quality nutrition and the resilience and collaboration and convergence with our other programs so the theme of this is schools are closed but learning continues i'm going to take uh from i'm going to take uh examples from each of uh a few of our programs and uh really very quickly rushed through the slides as well so this is kharali rajasthan so here what it is is that we found out that our model of having shikshan was embedded in the communities really helped to take learning into the communities what is education education is not a transfer of skills education is not transfer of competencies it's just one of them but it is so much more and as i had said about first generation learners it's important to have that facilitator who does it so um trying to converge on the digital platforms really the conventional methods support from the community the regular sharing of the online content and i think till now about 3500 and on students have been impacted with this and also the most important how do we get the you know the the community and especially the families where the parents are the first teachers how do we get them involved so this was one of the things that we looked at uh so and along with that also the activities that one needs to do during the covid period and such as the education dialogue the and the regular awareness generation of the covid you know the health hygiene and other aspects but the remedial classes are really what kept this learning uh entire learning process ongoing even though the schools were closed so this is one one person just like yourself this is a shikshan mitra how he is going about his activities uh who is uh who is uh who is going about the daily business he takes care of a cluster uh of hamlets and a cluster of children also um and how he really takes uh the education into the communities and awareness uh of the program also dhineshi meena who is also one uh such as yourself yeah there was a lot of work that was done but the importance of nutrition was something that they did as well as a mental well-being because there were a lot of migrants coming back in addition to this what they did was use community radio so this was something that was done on an experimental basis and i think it had very good results so this is one example i've given you and do bar maharashtra this is one of the blended models we were talking about where we had done um a digital literacy and uh in ashram shalas but what we were able to do with the support of the government is load this entire software on the smartphones of the children so they were able to take it back to their houses and we were able to track them uh when they learned ramnatapuram in tamilnadu this is a slightly uh this is the true blended model if you were to look at so mantabam and tirpalani blocks uh in ramnatapuram this is an aspirational district where uh we had we've created an app we've created with the ngo uh aid india uh we have also created uh spoken english modules um where we are able to uh you know reach out to the students as well as app based course materials where we are not only able to uh reach out to the students we are also able to reach out to the shikshan mitras so the whatsapp based activities for the students are also followed up by a phone call so there is a regular interaction it's not only an online so when we look at blended models here we are talking about a person who is going into the community we are talking about apps we are talking about follow up in phone calls we are talking about phone call where the child is able to give a missed call and a certain number of queries will be generated and the child can answer the query and can also reach out to an online tutor in addition to that we also have a capacity building of the government teachers that is being done as well as the shikshan mitras that is being done so in brief i just given you three different locations three different modules that we are following sasha has already told you about the kgbv's so in short uh i think um uh you know sulagna ji this has um addressed uh most of your things where uh we've spoken about how we are trying to integrate collaborate converge various um you know the various pieces uh that are uh and the gaps that are there and trying to really link it last last point i want to say uh sulagna ji when you said we need to include community now that is one point which is very important so please bear with me for exactly two minutes um one aspect of this entire gap and distress that we are talking about that we really left out is the fact that uh we have uh things like um trafficking on the rise depending on the place that we are in now there are communities we are working in where trafficking is on the rise and that is where sulagna ji where nse uh which is working in education elder care environment wash and skill development we try to blend things as i've shown in the first slide but you know where this elder care model can we try to capacitate can we try to capacity build can we try to include um include elders to be uh literally community sentinels can we try to include them in this education bit and can we sensitize them on trafficking and other issues that are there abuse sexual abuse and other things and also there are many retired school teachers who form that senior you know senior generation and communities can they be roped in to teach so this is where you know a really really intensive thought thought driven process for design that is why i said designing is very important models need to be articulated thought of and try to be blended and we cannot do this alone last but not least where you said that we need to involve government yes you are absolutely right government can give you infrastructure they can give you the hard aspects of everything but the softer aspects has to be left to the to the communities to the cbo's to the civil society organization and the csrs if they can get in because that is the only way we can you know all of us need to join forces to really get this thing going uh especially during this trouble times and in the days to come when we need to think of good design and good processes i can see some of the chats i entirely agree with you the messages but time is of the essence and i cannot get into all those points you mentioned but rest short they're all in my in the programs that nsc runs all those issues have been addressed thank you so much thank you for all your patience listening and i wish all the field volunteers who are very dear to me the very best of luck and in these trying times thank you thank you very much reema particularly for bringing up the issue of protection and the need for quantum uh jump or quantum change that we have to do uh your presentation was very good but we really need time to go through that you know for the next chapter ke liye uh uh of my divya jalan ji it's a great kronka he who is such a co agibara divya jalan ji uh both k it's uh uh karek sekhaz torpe jis ka aap me abhi video dekha hai this model is the director of good earth foundation and uh she is one of the founding members of uh the well-known organization adhi choki specially abled children ke saath mein uh uh so it would be very important to know uh and very crucial to understand uh what her uh views are with uh with regard to this present scenario and also uh what she thinks about the shikshagar model and uh what what is her vision so uh i will uh request uh divya divya jalan ji uh to take the session forward uh welcome uh divya jalan ji you can uh take the session uh ahead thanks no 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 good earth education foundation ke ke krathen ji ke karek seam uh good earth education foundation joo a shirt group ki et foundation और हम लोग बोद के साथ बहुत शुरू से ही काम कर रहे हैं जब से शिक्षक पहल कारिक्रम शुरू हुआ और जब से बोद्षालाओं की स्थापना हुई तब से ही हम शिक्षक पहल के साथ जुड़े हुए हैं आज हमने जो देखा शिक्षक पहल का जो कारिक्रम है वह इस महामारी की वजह से शिक्षन में जो रुकावट आई उसको वह कैसे किस तरह से उसका क्या रिस्पॉन्स आया है इस पर और किस तरह से शिक्षक पहल का प्रोग्राम इस शिक्षक के काम में आगे बढ़ रहा है उसको हमने देखा तो मुझे यह लगता है कि थोड़ा हम अगर प्रिष्ठ भूमी में जाएं थोड़ा एतिहासिक दृष्टि से देखें तो शिक्षक पहल में बोद शालाओं की स्थापना क्यों हुई किस भावना से प्रेरित हो करके यह काम शुरू किया गया वो यह था कि जो दूर दराज के क्षेत्र हैं जहां बच्चों तक शिक्षन बिल्कुल पहुंच नहीं पा रहा है वहां पर किस तरह से गुनवत्ता पूर्ण शिक्षन की व्यवस्था की जाए तो एक तरह से यह अन्याए एक तरह का अन्या कि जब उन्होंने इस ओनलाइन व्यवस्था के बारे में सुना तो उनको यही समझ में आया कि यह भी एक तरह से अन्याए होगा एक तरह से यह कमी रह जाएगी कि हमारे गाउं के चेत्रों में जहां ओनलाइन की व्यवस्था नहीं हो सकती है वहां के बच्चे शिक्षन से वंचित रह जाएंगे तो इसके दो ही उपाएं है या तो कुछ न किया जाए छिक्षन को छोड़ दिया जाए और या जैसा की बोध जैसा की बोध की के हमेशा काम करने की फिलोसफी है हमेशा सोचने का तरीका है ये सोचा गया कि इसमें और क्या विकल्प संभव है और बोध के काम में हमेशा बच्चे और उनके अभिभावक उनका समुदाए यही प्राइमरी स्टेक होल्डर की तरह हमेशा रहते हैं तो जो भी काम किया जाता है उसमें हमेशा ये ध्यान रहता है कि कैसे बच्चों के लिए सबसे श्रेष्ट काम किया जा सके तो इस व्यवस्था में ये ये स्वाभावित था कि ये सोचा गया कि किसी न किसी तरह बच्चों तक पहुँचना है तो उस पहुँचने में भी एक और बात भी है कि समुदाए में जा करके बच्चों के घरों में जा करके किसी भी तरह का शिक्षन करना ये उन्ही लोगों के लिए संभव है जो इस एक समुदाए से पहले से जुड़े हुआ तो बोद का क्योंकि संबंद समुदाए से बहुत गहरे रूप में हमेशा रहा है समुदाए की सहभागिता हमेशा रही है बोद के कामों में इसी लिए ये संभव हुआ अगर हम इसको एक मॉडल की तरह देखे तो उसके लिए एक ये प्री कंडिशन है कि आप समुदाए में एक सहज ढंग से जा करके काम कर सकते हैं तो ये एक इस काम की प्रिष्ठ भूनी है तो आज जो काम हो रहा है शिक्षागरों के मात्यम से तो उसमें शुरू में शिक्षागर बने फिर उनको उनका मुल्यांकन किया गया जो कमिया समझ में आई उनको बदल करके फिर और नए शिक्षागर के ग्रूप्स बने और और नए शिक्षागर बने तो इसमें फाउंडेशनल लिटरिसी न्यूमरसी तो है ही पर मुझे ऐसा लगता है कि इसमें ये बहुत बड़ा अफसर है जो हम बच्चों के जीवन से जुड़ करके काम कर सकें तो हम हमेशा कहते हैं वैचारिक स्तर पर कहते हैं कि शिक्षन जीवन से जुड़ा हुआ होना चाहिए तो गाउं के स्कूल तो वैसे भी थोड़े छोटे होते हैं समुदाय के पास होते हैं लेकिन इस वक्त तो हम बिल्कुल बच्चों के घरों तक पहुच गए बच्चों के आंगन तक पहुच गए तो बच्चों के जीवन में और जो कुछ हो रहा है जो होता रहता है आम तोर पर उसको हम शिक्षन से कैसे जोड़ सकें यह हम इस समय हम इसको एक्स्प्लोर कर सकते हैं उसको जोड़ सकते हैं बच्चों के जीवन को शिक्षन से और करीबी से जोड़ सकते हैं और इसी में एक और बात जो महत्वपूर्ण है तो बच्चे आम तौर पर शाला में आसानी से नहीं पहुँच पाते हैं उन बच्चों के लिए भी क्योंकि हम वहाँ हैं हम उनके घरों में हैं उनको शाला तक आने की आवश्यक्ता नहीं है तो वह को भी बढ़ावा दे सकते हैं तो इसमें मैं खास कर सोच रही हूं, जो हमारे बच्चे हैं, जो विकलांग हैं, या जिनको शाला तक पहुंचने में परेशानी है, या शाला में जितना बड़ा ग्रूप होता है, या शाला की जो रोज की दिन चर्या होती है, रूटीन होती है, उसमें इनके साथ काम करना उतना आसान नहीं होता है तो कहीं पर अगर हम उस द्रिष्टी से भी जब हम काम कर रहे हैं वहाँ तो हम अगर ऐसे बच्चों के साथ भी अगर हम थोड़ा काम को बढ़ा सके तो वो एक एक इसकी उपलब्दी होगी इसके बाद अगर हम टेक्नोलोजी को लें तो इस मामारी ने एक तरह से हम सबको एक तरह प्रेड़ना दिया या एक तरह से धक्का ही लगाया है कि हम अपनी तक्नीकिक शम्ताओं को का थोड़ा सा विस्तार करें हम उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा पाएं तो अगर टेक्नोलोजी की दृष्टी से देखें तो बच्चों तक तो अभी सुविधा नहीं है कि हम ऑनलाइन काम कर सकें लेकिन इस दौरान बोट के शिक्षकों की जैसे हम सब की ही ख्रमता टेक्नोलोजिकल ख्रमता बहुत बढ़ गई है एक तरह की सहजता आ गई है ज तो इसमें जो हमारे जो हमें लाब हो रहा है जो हमारी हमारा अभ्यास हो रहा है इस दौर के शेश होने के बाद भी हम उसका उप्योग कर सकेंगे ऐसी ये आशा है मुझे और आगे के लिए हम इस अनुभव से हम क्या चीजें सीख रहे हैं अगर हम उनको संगठित कर सकें बच्चों के बारे में, बच्चों के समुदाय के बारे में, अभिभावकों के बारे में, अपने बारे में, शिक्षकों के बारे में, पेडागोजी के बारे में, क्या हमें नहीं चीजें इस अनुभव से मिल रही हैं, हम उनको एकत्रित करें और हम आगे चल कर भी उनका जिए जी, फिल्सकाराइब रागराऊटोंगोगा, कि लिए इसकार चेली आपड़िटी इससा बेड़े जो बहुत बड़े जिए जो बहुत जुड़े हो जितने भी शिक्शक्साती है और अन्य जो लोग है वो किस तरह से पुरे कारेनीती का गठन करते हैं वह बहुत अलग है और उसके बिना क्या यह जो मॉडल है उसे स्केल किया जा सकता है या कैसे किया जा सकता है यह अपने आप में इतना सरल नहीं है जो आपने बात पही और जब तक हम इन पक्षों पर काम नहीं कर लेते हैं तब तक हम आगे जाते हुए इस पर भी एक प्रशन आता है कि हम जिस तरह के सम्ता की बात कर रहे हैं गोडवत्ता की बात कर रहे हैं तो क्या यह सभी बच्चों के लिए और फास तौर पर इस तरह के बैग्राउंड से आ रहे हैं बच्चों के लिए उस पर क्या जो हमारी ववेस् तुर वेल्यूबल इंपूट्स अधिंक कि हम इस पूरे इस काम को इसी रूप में आगे जारी रख पाएं और उमीद है कि पूरे मॉडल को नहीं तो खुछ इसमें से जरूर इस तरह के ऐलिमेंट्स हो सकते हैं जिनकों की मेंस्ट्रीम सिस्टम जो है वो अडॉप्ट कर पा अग्यू जारा इसके काना आगा लॉप्ट को कि अवीड प्रभाट को साम्सेव का लॉप्ट जो लॉप्ट जो चिर वे वे लूफ लॉजए लॉब जू जू कि अवीट लॉच्ट लॉवट्टिस्ट ऑ्टियू । प्रभाट अट्यू जू जू ब्स आटे एक्ट दिस कि अगे ज़ व्हार इंट और इंट झालाओ अब अट जब में प्याट। अजुड है लिए अगर प्रोडिख एखने को अवाड़ टुछ अज़ एषा ट्रॉप ओ धर लाग गूज इसाज़ अट जब कोजो की दियू रेखीड लाग ट्रॉबनुड और भी तो आज़ फू online education, there was obsession, so we also as an organization initially thought it will be tech-based model that we would want to take forward. जब हम लोगों ने कुछ समय वो किया, तब जब रैपिड असेस्मेंट का सहवे भी आया, तो पता चला, tech-based models का रीच बहुत कम है, तो आपको low-tech-based या no-tech-based model चाहिए, और ये no-tech-based model का बहुत अच्छा एक्जामपल जो अभी शाशा दिये, वो उन्होंने बताया, सच्छा अच्छा चीज तो इसमें ये था कि कैसे हम लोग ensure करते हैं, क्योंकि as an organization भी हम लोग feel करते हैं, और किसी भी बच्चे के life में, और मैंने चाट में अभी एक question भी देखा कि, क्या कोई survey है कि primary education अगर six month तक miss होता है, तो क्या होता है, तो मैं एक चीज ये भी बताना चाहूँगा, कि हम लोगों ने दो जगा ये survey किया, और बात में यंग लाइफ का survey में भी ये data है, if a child misses schooling, और इसलिए साइज right to education act में भी वो 42 days schooling miss का बात है, तो अगर बच्चा लगभग 40 to 45 days schooling miss करता है, तो उसका वापस जाने का जो chances है, linking back to school actually reduces by 70 percent, so there is likelihood, two-third likelihood that the child would drop out, मतलब लगभग अगर 100 लगभग बच्चे हैं, जो इतने डिड़ महीने, दो महीने schooling missing करते थे, तो उनको वापस जोडने के chances, लगभग 100 में से 70 के reduce हो जाते थे, तो उस context में हम लोग देख रहे हैं, इसलिए यह model में हम लोग अगर यह देखें कि, कैसे learning continuity है, यह हम लोग भी as a organization सुषते हैं, कि school continuity नहीं, learning continuity तो कम से कम COVID-19 situation में continue किया जा सकते हैं, क्योंकि यही हम लोगों को help करेगा, जब schools खोलेंगे, तो उनके लिए नई सुरुवात नहीं होगी, बहुत लोग बोलते हैं कि हम लोग bridge center के माध्यम से, या bridge courses या accelerated learning के माध्यम से इसको जोड़ पाएंगे, very few researches say कि वो अगर बहुत prolonged हो जाएगा, तो chances बहुत हाई हैं, इसका हम लोगों ने experience, जब ऐसा situation नहीं था, तब भी देखा है कि अगर बच्चे drop out कर गई या बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, या कुछ समय वो child labor में काम करने जाते थे, जब उनको वो पस हम लोग स्कूल से जोड़ते थे, it used to be a very herculean task और बहुत मुश्किल होता था, तो एक तो वो model है कि उनके learning continuity पर बात करते हैं, दूसरे हैं, ऐसे education भी हम लोगों नहीं या देखा है कि physical interaction और doubt clarification ये सब में बहुत मदद करते हैं, तो technology में वो aspect missing होती है क्योंकि the inquisitiveness, the emotions, वो कैसे react कर रहे हैं, ये सारे चीज बहुत clearly जब face-to-face education होता है, तब ही दिखते हैं, और तीसरा जो सबसे अच्छा चीज था, जो कि प्रोफेसर जलाल जी ने भी बताया कि samudai, matapita और schools कैसे एक as a unit और talmil में काम कर रहे थे, वो हम लोगों ने इस model में देखा, और अगर हम लोग COVID-19 के situation में भी देखें, तो ये marginalized community, सिर्फ इस्कूल, योगेंदर जी ने सरू में बताया कि कैसे उनके basic needs, food security, ये सब भी नहीं थे due to lockdown, सिर्फ ये चीज़ें नहीं missing होती है, communication कि इससे कैसे बचा जाए, हमारा क्या practice हो, तो ये भी हम लोगों ने देखा था कि missing, missing था, तो अगर कोई volunteer का engagement रहता है, तो उस volunteer का engagement से हमेसा देखते हैं कि risk communication का aspect, messages जो होते हैं, gender-based violence का बोलिये, या child rights के messages, ये भी बच्चों और community में मदद करते हैं, और ये हम लोगों ने जो video भी देखा, उसमें साफ पता चलते हैं कि कैसे बच्चों का, को इन risk communication ये बाकी चीज़ों से भी मदद मिली, जो challenges हम लोग over foresee करते हैं, कि इससे क्या challenge हो सकता है, वो मुझे लगता है कि एक बड़ा challenge है कि scale up, क्योंकि ये volunteer-based model है, और कैसे volunteers आएंगे, और वो तो हम लोग देख सकते हैं, बोथ का भी experience है, बाकी कई government ने भी इसको plan किया है, Save the Children ने भी CSOs के साथ ही ये काम किया है, लेकिन जो scale up model है, how do you bring, develop the capacity of model in small time, वो एक मेरे को लगता है कि थोड़ा challenge होगा, और हम लोगों को सोचना चाहिए कि वो aspect पर कैसे काम करेंगे, और last week मैं एक सुझाओ, यह भी देना चाहूँगा, कि ये dialogue और positive story बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग online छोड़के कोई medium ही नहीं नहीं देख रहे हैं, कि अभी possible है या हो सकता है, यह इतने simplistic solutions है, time-taking है, लेकिन यह इस पे बहुत public dialogue होना चाहिए, और हम लोगों को जादा से जादा लोगों तक यह model को share करना चाहिए, Thank you. Thank you Prabhat, in a very short time you said some very important points, and you kind of did half my work because you summarized many of the things that came up. So I have a very difficult task of summarizing in exactly three minutes, so let me try to just highlight one or two statements that everybody spoke on. It was too rich in a session to have in two hours or two and a half hours, this really needed half a day to work on, or more than that, a day to work on. So Yogenji started the program with one important say that lockdown was actually shut down for certain people, economic as well as education, and how it has affected everybody and how challenging it has been for the poorer socio-economic communities to deal with it, and how many people are just unaware of this. Sasha of course shared the video which everybody has spoken about, and he was talking of the context, which is an interesting factor, the factors which one needs to take into consideration. In fact, context, technology, teachers, community, and different models that can work for different groups. So that has given quite a few insight. I will now come down to what Jalaluddin, sir, was talking about. Just concentrate on core competencies. Look at cooperative learning. Look at social learning. And come back to basics. And then when schools open, the other things can be taken care of. Reading, writing is what, and comprehension is what he highlighted on. Shamji was, he spoke about, like, one size cannot fit all. He also spoke about the importance of community activities, and he appreciated both child being at the center stage. Dhir shared some of the work that they are doing, which has a lot of insights for us. He also brought in the issue of how they have oriented parents and engaged them. And he suggested that there should be a group which sits together and talks and things, which includes teachers, and which can bring about that what can be the alternate measures in these kind of a situation if online is not very effective. Reymaji had, I got snippets of her presentation, but I read it and I thought that a lot more needs to go into that. There were very important points over there because of time. She basically also spoke of the quantum jump that is necessary and to try out different models and how online is enhancing the divide between the haves and the have-nots. And different, and to find which model works best, and she shared some models which has worked for her, and that has worked wonderfully. Prabhat kind of summarized what was happening, which was very good. But he said something very important also, that technology is not taking care of emotions and inquisitiveness and all this lost. And he said scalability and community engagement is something which almost, which is an issue. But I think community engagement is something which everybody is highlighting over here. That's all from my side. Sasha, over to you. Thank you, Shulagna ji. And thanks a lot to all the panelists, because we seriously overshot the time, and everyone has been there throughout the, not just the panel discussion, but the entire session. So we see the meantime, we have Akshay Saxena with us, who is, who heads Avanti. He has reactions and things to share. He is working on a very different direction altogether. So it's very interesting. He's really deep into technological outreach and outreach through digital medium. Thank you, Sasha. And what I'll do is, I thought more than react, I'll just share some data from the digital side. So, and I think it's, this is kind of internal data, but I thought it'll be nice for everyone to actually know what the truth is, or at least what the directionally the truth is that we're finding from very, very extensive digital outreach. And I think in many ways, it's very consistent with what was mentioned. So very quickly to summarize what Avanti is doing right now, right? So we are helping coordinate a lot of direct SMS and WhatsApp-based outreach for online learning for a lot of children. So this is where it's about 8,000,000 children across Haryana, Rajasthan, Madhya Pradesh, and Jharakandh. Every day, a lesson plan goes via SMS and via WhatsApp. Where they can give some videos to study, some NCRT sections and some PDFs to study. So as Dhir Sahib said, the early intervention was in a lot of states where we weren't able to do physical outreach. So this was the case that the children were able to send digital resources. And every week, especially in Haryana, where our partnership is very strong in the state, there is a mandatory weekly assessment which is writing about 50-60,000 children every week. And this report is going to the state. So this intervention in many ways is a very large intervention. Where there are about 8-9,000,000 children involved. In about 10-12,000,000 children, this content over the course of a week are also consuming. Now the big question is that how many children are getting to the truth and how many children are getting to it. So I will share some data quickly with you and use this more as a reaction to much of what was said and in many ways it supports a lot of what was said. The most important thing is our most controlled cohort, the 240 schools, where we work physically, where we have relationships with teachers, where we have relationships with teachers, where we have relationships with our principals. In those schools, the enrollment of WhatsApp groups is about 30-45% ranging from class 9-12. Now a very big factor is that our children are more than high grades and 9-12. So we are seeing that the number is more than 20-40% because parents are also more willing to give their devices to the children. In this case, children are more than 50-40% and not on the smartphone. And in the last 2-3 months, the uptake of the quiz and the participation of the quiz has reached 70-90%. But the main point I would like to draw attention to and this was mentioned by many people, which is with full intervention. I mean, from the Chief Minister down participation, we are entrenched in the system, we have worked with teachers and the best rates we are being able to achieve is about 35-40% of engagement of the children in higher grades and about 70-90% of participation in quizzes. and the other big question was, are they able to learn something? So, we have been running for the last month or so a quick experiment where we are trying to see that there are 2 types of modes of studying. और काफी लोगों ने हम से पेले भी मेंशिन किया एक है लाइफ क्लासिस जहां पर स्मॉल ग्रूप में पच्छा, साथ, साथ, साथ बच्चों को हम डिरेक्ली लाइफ जिसको हम सिंक्रिनिस लर्निंग कहते हैं उस तरह से पढ़ा है और एक और कोहर्ट हम लिया जिनको हम लो पार्ट पे ले जाया जा रहा है और गूगल फॉर्म इट सो इससे बहुत बहुत इमिजिए अब्सरवेशन यह है कि बहुत सारे बच्चे अच्छी जो हमारा गूगल फॉर्म है या अड़ेप्टर लेस्न प्लान उसे इंगेज भी नहीं करतें काफी बच्चे करीब 20-25 बच्चे उसको बस सीधा एंड में जा एंसर देंगे स्किप कर जाते हैं लेकि जो बच्चे करते हैं उसमें I think the most surprising finding is right कि अगर हम a baseline or end line compare करें जो हम आंकर इंकर इंट यूजिए यूजिए जो लाइफ क्लास वाला कोहर्ट है that is in many ways performing worse than a self-paced cohort so far which for us is a surprising finding is in some ways a counterintuitive finding but in many ways is a hopeful finding because it's saying that you don't necessarily need to do a very very high intensity tech intervention and a well-designed low intensity tech intervention also can actually give you better outcomes directionally or potentially and so that I think is a very interesting finding for us we are going to keep digging deeper into it and it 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 leads to many of the things that were observed by the speakers before right you know this model in a purely online model anyway you're seeing that the learning gains are limited if any right so बच्चे कंजूम कर रहे हैं लेकिन सीक्रहे हैं कि नहीं इसके बारे में बहुत सारे क्वेस्टिंस उसके अंदर भी higher technological interventions which is live classic sector जिनको बहुत प्रमोट किया रहा है may not be the answer in fact they may be making things harder to access harder to comprehend harder to learn so we have to even if you're going to use technology we have to find smarter easy to use easily consumable methods of delivering technology that is I think one learning the other is the little graph at the bottom which is only 15 percent बच्चे लýक्शे लिए अध्शे कर तेरन फिर उतर पाया इसके लाज खर बाफोकह है meow Ila milu Kaye 52 53 percent youth Google forms you life class massacre 5 अधित रच्चे कर पाया again in higher grades and for the remaining 48% and I would argue for the majority of these children there has to be a community-based intervention that goes hand-in-hand with these technology tools so my larger reaction is from everything we are seeing on a very very high scale pure tech intervention is supportive of you know much of what was discussed today which is that unless we really think about a blended approach which combines deep community based interventions teacheron ka yogdan, parents ka yogdan, community ka yogdan and you can use technology and there are a lot of questions about what kind of technology and what kind of intervention so the answer is not clear to anybody to be honest but what is very clear to us is technology will have a role I think much better than our expectations that was surprising to us and the other surprising finding is that high tech is not necessarily the answer enabling tech is the answer but for that enabling tech to work we need a lot of deep community intervention for me this was a very very deep learning session also and thank you for putting this together and allowing me to participate and I think what I have said and I am happy to share more but what I have said earlier the answer will only be from their mission and both will be required but I think the community aspect is going to be the biggest player in this space and I am very supportive and acknowledge a lot of what was said before that even from someone who does a lot of work with pure tech the only real answer for the children we care about is going to be community based technology is able to understand it that's all I have thank you it's very insightful also for all of us to look at your model and to understand the real possibilities and the need for blended models what has to be the nature so I think that was also good learning and it's nice to see that people like you working at very high tech and education also understand why more community-led initiatives are required at this moment for concluding remarks I have two eminent people with me as I said Shri Rajin Bhanavadji and Sobhita Ji so I will first ask Bhanavadji who has been a service servant and has been working I think tirelessly for the development of so many in so many departments but education as you always say is so close to his art and now he is a part of Shannan he has the movement there so Bhanavadji for your concluding remarks thank you thank you so much Shasha I hope you are able to hear me yes yes sir yes okay so it was a really treat to listen to all eminent speakers and to learn about the type of work Bhanavadji has been doing particularly in crisis times you approved this English dictum which is said that when the going gets tough the tough gets going and that is what you have shown that yes the tough has to get going and this is what you have said online we are a very diverse people who have smartphones and people who do not have smartphones online education I think it is which divide to come to me because it is to be not online education community and volunteers and volunteers and volunteers and people who do not have the needs of people को समाप्त होने की साल भर बाद अगर खतम भी हुआ तब तक गैप उन लोगों के पास जिनके पास ओनलाइन को लेने की सुविधा है और जिनके पास सुविधा नहीं हो दोनों में इतना बढ़ जाएगा जो गैप पहले ही ज्यादा है उस गैप को और बढ़ जाएगा तो हम जो लोग यहां जितने पैनलिस पी और दूसरे जो अटेंड कर रहे हैं इसको सबसे मेरा एक ही सुजाव है अग्रह भी है कि अगर अभी हमने समय पे रहते हैं इसको जो पीछे चूपते जा रहे हैं उन लोगों को वापस हाथ पकड़ करके थोड़ा उनके बरावर लानी कोशिश नहीं कीगी अलग अलग तरीकों से जैसा किसी ने का एक ही तरीका हर्जे के काम नहीं आएगा देश अगे तक नहीं जा सकते हैं मेरा अपना माना ही है काउंसिलिंग का पार्ट शैर आपने किया ही होगा डेफिनेटी इसके अदर इसके एडूकेशन ओफ-लाइं में खास तोर से चो कि लोगों के बाद में कई डर भी बेठा हुआ है तो उस डर को सेफटी और रखते हुए उ अब जादा हुगा है तो इतने एक तो बदाही देना चाहता हूं साचा योगेंदर जी आपको सबको और आपके साथियों को जिनोंने फील में मुश्किल समय में अपने स्कूल को अपना एपना घर बना करके वहां से बच्चों तक पहुंचने के जा काम किया है इट तो इ डिप्राइट फैमिलीज दू नोट फर्दर फॉल बिहाइंड वेंदर कोरोना टाइम सार ओवर वेंदर कोविक टाइम से ओवर यह नहीं हुआ तो हमारे देश में दो वर्ग तो पहले हैं एक वर्ग तो पहुंच जाएगा हमारो बहुत उंचे के लेवल पर और दूसरा हम सब की जो भी थोड़ा वह सोचते हैं इस तरह के बारे हम सब इसके बारे में भी देख सकते हैं वह मैंसे चुल वह और देखेंगे तो और जयादा अच्छा लगए कर किस सब्सें देक्रा हो रहा है तो हम लोग भी इस पे चुड़ते हैं हम लोग भी अगर निमित बंते हैं अच्छा गाम है तो इक रवर प्रिविल EG जा विज और जब हैं जो अवर्ड कि आफ्या यह थे विप्लाइश है और थे दो थे यह जा कि अवठोड्ब नवाद जैने की थे अच्छा इन तो रहाप पूत तग़्में पुट चूटा पांजय टोड़ां विल थोड़ां और भी खुट पूट्गमेंट को वी तोड़ां आपका वी तोड़ां बुल्यादर इस देन्ड राप क्वेश्ट हैं तो पूत आखें छे लिए पूटब में देखर अजब आतना अजैसा मानवाट वोग्षा नुट गिजर्या उर्टिं जो फां पिर्ट वोड़िक गांट फिर्टर्व जञीन zij भाइए थे फिजुट बॉध प्लौए प्लौट ऑट चैट्था मोड़िक इस स्थेरी बिशफ प्लौट इस जाप्ना इस चाहते थे इस प्लौट ऑट ऑट मौट our floor is yours most welcome and finally i i would also request you to give thanks to everyone from uh can you hear me yes yes i can yeah okay um uh for all those who are participating in this um uh thank you very much for being there so i'll start with that uh um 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 फील हुआ, क्योंकि थोड़ा मैंने अभी जो राजस्तान सरकार द्वारा ये स्माइल प्रोग्राम को इंप्लिमेंट किया जा रहा है, उसको उसको देखते हुए और उसको समझने की जब कोशिश करी, तो बहुत सारी चीजे जो बोट के experience और बोट का जो काम आज दर्शाया गया, उसको मैं देखती हुँ, तो मुझे ये ज़रूर आज मैंने सोचा, कि ये बहुत चोटी-चोटी चीजे हैं, जिसको देखते हुए बोट का काम और उन्होंने जिस किस तरह से क्या आयाम निकाले कि बच्चों की पढ़ाई को एक निरंतरता मिले, तो बहुत ऐसा कोई जैसे ओन्लाइन लेर्निंग पर इतना जादा जोर दिया जा रहा है, कि बहुत जैसे बहनावज जी ने अभी कहा, कि ओन्लाइन कर दिया, तो उस और बच्चों को की शिक्षा हो गई, तो उस सोच के चलते हुए, किस तरह से कम्यूनिटी को जोड़ते हुए, टीचर्स को जोड़ते हुए, और एक हमने रास्ता निकाला, मुझे लगठा है कि उस पर हमें गौर करना बहुत जरूरी है, और आज की चर्चा में अलग-अलग और एक्सपीरियंसेज निकल के आए हैं, शायद उसको भी कही न कहीं इखटा करने की जरूरत है, और जो एक मुझे बहुत बात अलवेज लगी है, शायद कुछ थोड़ा बहुत जब एड़ुकेशन को समझने की कोशिश करिये तब, कि कही न कहीं जब सरकारी स्कूल में बच्चों की बात आती है, और जिस बैक्राउंड से बच्चों की बात आती है, तो हमारी एक जो सर अन्फेमिलियर टेरेन पर मोस्ट अचिल्रेन वो आर इन गवर्मेंट सिस्टम, और हमने यह सोचा कि एक उपर से ओर आया सरकार का और हमारी ओनलाइन लर्निंग की शुरुवात होगी, वह कहां क्या, मतलब उसमें अभी टीचर्स खुद भी जूज रहें कि वह कैसे नेग उस तरह की स्थितिया नहीं बनती, तो if we take a leaf from the both experience, I think what we can say and I think सारे पैनलिस्स ने कहीं ना कहीं यह इंगित किया है कि अगर हम बच्चों को सेंट्रल में रखते हुए अपनी बात रखते हैं, तो उसके इर्दगेर्द जो जो environment है, उसको हम कैसे enable करें, यह बात बहुत अच की experience से निकल कर आई है, मैंने अभी योगेन जी को यह कहा था कि इस चर्चा को हम conclude, conclusion तो कैसे करें क्योंकि अभी इस पर बहुत और ज्यादा बात करने की जरूरत है, पर क्योंकि आज की चर्चा और discussion का बहुत महत्व है मुझे लगता है, और यह बहुत रिच चर्चा थी, और हमारे सामने शायद और बहुत सवाल आएंगे, और बहुत जिसे कहना चाहिए, कुछ नए विचार भी शायद लोगों के जहन में आये होंगे आज सारी बाते सुनका, तो मैं और ज़्यादा इसमें ना कहते हुए, यही कहना चाहूंगी कि जो हमारे प्रयास है, वो एक चोटा प्रयास है, पर फिर भी कुछ निरंतरता बच्चों की बनी और उनका एक पढ़ाय के प्रती रुझान कंटीनू रहा, शायद उसके लिए बहुत एक बैल्यू एडिशन है, और हमेशद अन्या ऐसे जो एक्सपीरियंस है, उसको भी डॉक्युमेंट करना चाहिए, यह भी बहुत जरूरी है, तो मैं अपनी बात यहां समाप करती हूँ, और क्योंकि जोगेंजी ने यह भी कहा कि सारे पैनलिस को मैं धन्यवाद करूँ, तो प्रोफेसर जलाल-अदीन, प्रोफेसर शाम मेनन, धीर जेंगरन जी, रेमा मोहन, और प्रभात, आप सब को और निरंतर रखना चाहिए, बहुत जेगि भानावाद जी जी एख जए, चल जीए पर जोगें जीए प्रोफेसर लाल-चाहिए, और यह विए जरूण में धा जोगन जीए भी स्वल खोबड़ना जीए जब को घुल भी होना चाहिए, तो मैं ऑन बहाह पोड़ और रहने in this discussion, which is, I guess, the first in, you know, the first in more to come. Yeah, thank you so much. Thanks a lot, Shobita Ji. One thing I wanted to add, which I wanted to add, because about gender, Sasha, Sasha Ji has raised her experience in the beginning. I think that how we can share experiences with the girls, how we can share experiences with the girls, how we can share experiences with the girls. Because we saw, in some urban schools, where the girls had access, they were very proactive, that they have a lesson. Though it was only WhatsApp, it was very one-way, all of that. But they also had a lot of interest. At the end of the second spectrum, there were a lot of girls, because they have access to their phones, because they have a lot of things. So, in that, there was also an answer to us. So, these are all the other things that we will probably bring in the next story. So, I think very rightly, Shobita Ji, you have pointed out that, so, in the form of the sequel, we can do a good video documentation of that and also present the same. And I would also like to thank you and Manavaj Ji, that you've also been there. And the support that we feel from you. Thank you. Thank you, Hasha. Thank you. Thank you. Really precious for us. We have received a lot of questions as more than 1000 people actually connected to the webinar. And unfortunately, we won't be able to take all the questions. But I want to say to everyone that we will try to respond to all the questions, and we will try to respond to them personally in any form. And the panelists, we will try to respond to all the questions, and I hope all of them can respond to it. They can give their perspective to that. So, thanks to everyone, also those who joined from various organizations across the country. So, thank you all and abhiyam samap karte and hope that this conversation continues. And really, really, we apologize to the panelists and all the people because we seriously oversaw the time. And I hope that next time we keep in mind that it really happens in a more disciplined and a more timely fashion. So, thanks a lot, everyone. Thank you.